हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग। I hope कि आपका ये जो DCM का पेपर सेकंड है, यानी DCM का फोर्थ नंबर पेपर जो है और फिजिक्स के अंदर जो सेकंड नंबर पेपर है वो अच्छे से गया होगा। मैं Swadesh Kumar Agarwal, team physics CLC Sikar, आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं इस DCM के पेपर नंबर फोर के सॉल्यूशन में। सो डियर स्टूडेंट्स, आइए देखते हैं इनके सॉल्यूशंस क्या होंगे। तो first question is the velocity of a body of mass 20 kg decreases from 20 metre per second to 5 metre per second in a distance of 100 metre. Force on the body is 20 kilogram द्रव्यमान की वस्तु का वेग 100 मीटर की दूरी के दौरान 20 मीटर प्रति सेकंड से 5 मीटर प्रति सेकंड रह जाता है, तो वस्तु पर बल क्या होगा। तो बच्चों इसके अंदर हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम तीसरी समीकरण का इस्तेमाल करते हैं, थर्ड इक्वेशन का यूज करते हैं। V square is equal to U square plus two A S. और क्योंकि यहाँ पर डी एक्सेलरेशन हुआ है, स्पीड कम हुई है हमारे पास में, तो हम लिख सकते हैं final speed is five twenty square plus two A, और कितने डिस्टेंस के लिए हंड्रेड मीटर के अंदर ऐसा हुआ है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस, इसको इधर लेके जाएंगे तो four hundred will be equal to, इसको हमने लिख दिया टू हंड्रेड, और ये आ गया हमारा एक्सेलरेशन। और हम जानते हैं कि जो हमारा फोर्स होता है वो होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास हमारे पास में है ट्वेंटी के जी और एक्सेलरेशन हमारे पास में है, ये कितना आ जाएगा three seventy five, of course negative क्योंकि माइनस थ्री सेवेंटी फाइव यहाँ पर हमें मिलेगा, डिवाइड बाई टू हंड्रेड। तो इसको हम कैंसिल करेंगे तो ये मेरे को मिलेगा यहाँ से टेन, तो F हमारे पास आ जाएगा minus thirty seven point five newton. तो इसके हिसाब से <coughs> जो थर्ड ऑप्शन है हमारा वो एक करेक्ट सोल्यूशन बन जाएगा, ठीक है। आसान सा क्वेश्चन था, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं बच्चों। Next question is a block of mass m is resting on a smooth horizontal surface. तो एक हॉरिजॉन्टल सरफेस है और वो इस तरीके से हमारा जो मास है वो इसके ऊपर रेस्ट कर रहा है। One end of a uniform rope of mass m by three is fixed to a block. इससे एक m by three मास की जो एक स्ट्रिंग है, रोप है, वो अटैच्ड है, यूनिफॉर्म रोप है। इसका मास जो है वो है m by three, रोप का मास हमारे पास है m by three, which is pulled in a horizontal direction by applying a force F, जिसको हम एक क्षैतिज दिशा में F बल लगा करके खींच रहे हैं। तो यहाँ पर हमने एक F force जो है वो यहाँ पर लगा दिया है। At the other end the tension in the middle of the rope. तो सबसे पहली बात कि इस सिस्टम का पहले हम एक्सेलरेशन देख लेते हैं कितना आएगा। तो acceleration will be net force divide by total जो हमारे पास में मास है m plus m by three. तो ये हमारे पास में कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर बाई थ्री, तो three F by four M. तो इसका टोटल एक्सेलरेशन जो सिस्टम का है वो कितना हो जाएगा, three F by four M. Okay, अब हमें इसके मिड पॉइंट पर यहाँ पर जैसे कि हमें दिया हुआ टेंशन जो है वो कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर जो टेंशन होगी इसका काम होगा इस पूरे के पूरे सिस्टम को, ये जो सिस्टम है इस वाले पूरे सिस्टम को एक्सेलरेट करना। तो T will be equal to this mass plus this mass, तो ये हाफ मास हो गया, एम बाई थ्री का हाफ कितना हो गया, M by six, M by three का हाफ कितना हो गया, एम बाई सिक्स, तो टोटल मास कितना हो गया, M plus M by six. इस मास को एक्सेलरेट करना अब इस टेंशन का काम है। इसका एक्सेलरेशन हो गया three F by four M, three F by four M. तो tension comes out to be, ये कितना हो गया, seven M by six into three F by four M. तो ये एम से एम कैंसिल हो जाएगा और यहाँ से थ्री से ये टू कैंसिल हो जाएगा, तो टेंशन हमें मिलेगी सेवन बाई एट एफ। और ये फोर्थ ऑप्शन जो है बच्चों हमारा करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ते हैं। The acceleration of block A and B in the figure shown, A और बी का त्वरण क्या होगा। तो बच्चों जैसा कि हम देख सकते हैं कि यहाँ पर इसका और इसका जो त्वरण है वो अलग अलग होगा, क्योंकि यहाँ पर हमें एक मूवेबल पुली का इस्तेमाल किया है। मूवेबल पुली जैसे इस्तेमाल होगी तो इन दोनों के लिए जो एक्सेलरेशन है उनकी वैल्यू बदल जाएगी। तो हम यहाँ पर T dot V method use कर सकते हैं। तो टी डॉट वी मेथड क्या कहता है कि अगर मान लीजिए इस स्ट्रिंग में टी टेंशन हो, यहाँ पर भी टी हो, यहाँ पर भी टी हो, और यहाँ पर कितनी टेंशन हो जाएगी, टी प्लस टी मिला करके टू टी। अब मैं ये मानता हूँ कि ये वाला जो हमारा ब्लॉक है ए वाला वो नीचे आ रहा है और ये वाला जो ब्लॉक है जिसके लिए मैं वेलोसिटी मान लेता हूँ वी बी, ये ऊपर जा रहा है, ठीक है। तो टी डॉट वी मेथड लगाते हैं। यहाँ पर टी डॉट वी मेथड अगर हम इसके ऊपर लगाएंगे तो ये हमें क्या मिलेगा, यहाँ पर ये ब्लॉक ऊपर जा रहा है, टेंशन भी ऊपर है, तो two T sigma of T dot V हम क्या करने वाले हैं, जीरो, ठीक है, ताकि इन दोनों के अलग अलग एक्सेलरेशन पता लग जाए। तो टू टी, इसके अंदर टेंशन कितनी है, टू टी, और ये जा भी ऊपर है किससे, वी बी से, two two T into V B, two T into V B, ये हमारे पास में दोनों एक ही डायरेक्शन में है तो ये प्लस आ गया। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो टेंशन ऊपर की डायरेक्शन में है और ये जा रहा है नीचे, यानी दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, तो कॉस वन एट्टी माइनस आ जाएगा, तो minus T into V A, ये किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के। तो टू टी वी बी ये किसके बराबर हो जाएगा, टी इंटू वी ए, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ से हमें पता लगेगा कि वी ए किसके बराबर है, टू वी बी के।
और अगर मैं इन दोनों को डिफ्रेंशिएट कर दूं दोनों तरफ तो ए ए ये किसके बराबर हो जाएगा टू ए बी के। इसका मतलब है अगर एक्सेलरेशन ऑफ बी को मैं ए मान लूं तो एक्सेलरेशन ऑफ ए हमारे पास आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ ए। अगर ए बी के एक्सेलरेशन को मैं ए मान लूं तो ए ए यानी ए का एक्सेलरेशन कितना आ जाएगा टू टाइम्स ऑफ ए। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, अब हम इनके ऊपर लगाते हैं न्यूटन सेकेंड लॉ। ठीक है, तो न्यूटन सेकेंड लॉ में क्या कहता है कि यहाँ पर इसके लिए इसके ऊपर लगेगा टू जी नीचे और ये आ भी नीचे रहा है, तो इसके लिए हमारे पास फ्री बॉडी डायग्राम बनेगा टू जी नीचे टेंशन ऊपर, और इसका एक्सेलरेशन जो है वी ए, वी ए को हमने कहा है टू ए, टू ए ये है नीचे की डायरेक्शन में। तो मैं इसके लिए इक्वेशन लिखूंगा two G minus T is equal to two A, correct. और इसके लिए अगर हम बात करें तो ये वाला जो हमारा ब्लॉक है ये जा रहा है ऊपर, तो टू टी ज़्यादा होगा, तो टू टी टेंशन ऊपर एम जी नीचे यानी जी नीचे, इसका जो मास है वो वन के जी है तो एम जी यानी वन जी, और ये हमारे पास में हो जाएगा वन इंटू वी बी यानी one into A B, A B कितना है ए, तो इसको मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ पर ए। ठीक है, अब हमें क्या करना है, हमें तो एक्सेलरेशन निकालना है, टेंशन को गायब करना है, तो इस पूरी इक्वेशन को मैं टू से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ये आ जाएगा हमारे पास में four G minus two T equal to four A. इन दोनों को ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे, इधर बचेगा थ्री जी और इधर बचेगा हमारे पास में two G minus two T is two A और टू टू टी, यहाँ पर हमारे पास tension two T minus G is equal to ऊपर जा रहा है ये ए एक्सेलरेशन से। ठीक है, तो इसको दो से मल्टीप्लाई किया, four G minus two T is equal to four A. ठीक है, और यहाँ पर हमारे पास में जो एक्सेलरेशन आया नीचे की डायरेक्शन में ए वाला, वो कितना आया हमारे पास में टू ए, तो टू इंटू टू यहाँ पर बच्चों ये कितना बच जाएगा हमारे पास में, इसको एक बार दोबारा देखते हैं इक्वेशन को। तो ये हमारे पास में है टू जी, टू जी कौन से डायरेक्शन में, नीचे की डायरेक्शन के अंदर, टी लग रहा है ऊपर की डायरेक्शन में, और ये वी ए यानी इसकी एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी है टू ए, तो टू इंटू टू ए ये कितना हो जाएगा फोर ए, करेक्ट। अब इसको टू से मल्टीप्लाई किया हमने तो four G minus two T, और ये कितना हो जाएगा बच्चों हमारे पास में एट ए, तो इसको हम लिख देंगे एट ए। ओके, तो यहाँ से जब मैंने इन दोनों को ऐड किया तो ये हमारे पास कितना आ गया four G minus G three G, और ये हमारे पास में कितना आ गया बच्चों नाइन ए। तो ए हमारे पास कितना आ जाएगा बच्चों जी बाई थ्री, ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी जी बाई थ्री। ए की वैल्यू मतलब ए बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारे पास में जी बाई थ्री।
जी बाई थ्री। तो ए ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी इसका टू टाइम्स, यानी टू जी बाई थ्री। ठीक है, तो जी बाई थ्री और टू जी बाई थ्री, तो जी बाई थ्री और टू जी बाई थ्री का मतलब ए ए हो गया टू जी बाई थ्री और ये हो गया जी बाई थ्री, तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो हमारा एक करेक्ट सॉल्यूशन बन जाएगा। ठीक है, चले आगे। आइए बच्चों अब हम देखते हैं question number four. The value of angle theta such that the acceleration of A is g by six downward along the inclined plane. कोण थीटा ज्ञात कीजिए यदि ए का त्वरण नत तल के अनुदिश नीचे की ओर जी बटे छः हो। ठीक है, तो इसका जो त्वरण है वो हमारे को दे रखा है जी बटे छः। ठीक है, तो जो नेट जो इसका त्वरण है जी बटे छः वो किसके बराबर हो जाएगा, two M G sine thirty minus M G, ये ऊपर जा रहा होगा cos theta M G M G, ये भी along the inclined plane sine theta बटे इन दोनों को आप सम कर दीजिए तो टू एम प्लस एम। ठीक है, तो जी बाई सिक्स किसके बराबर होगा, साइन थर्टी होता है एक बटे दो, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो ये बच जाएगा M G minus M G sine theta बटे थ्री एम। एम भी सारे कैंसिल कर देते हैं अपन, जी भी कैंसिल कर देते हैं, ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास में बचेगा one by two is equal to one minus sine theta. तो साइन थीटा हमारे पास कितना आ जाएगा, साइन थीटा हमारे पास कितना आ जाएगा वन बाई टू, तो थीटा कितना आ जाएगा थर्टी डिग्री। तो ये जो फर्स्ट ऑप्शन है वो हमारा करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक है, आगे चलें तो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आइए हम, हम देखते हैं। Next question is three blocks of masses two K G, three K G, five K G are connected to each other with a light string and are then placed on a frictionless surface. So this surface is given as, uh, जैसा कि हमें दिया हुआ है कि ये सरफेस कैसी है, एक फ्रिक्शनलेस सरफेस है as shown in the figure. The system is pulled by a force F is equal to ten Newton, then the tension T1 is. तो जैसा कि हमें दे रखा है कि ये जो F है हमारे पास दस न्यूटन का है और हमें T1 तनाव ज्ञात करना है, तो पहले इस पूरे सिस्टम का हम त्वरण ज्ञात करते हैं। तो हमारे पास जो नेट बल लगा रखा है वो लगा रखा है दस, और टोटल द्रव्यमान कितना है दो और तीन पाँच और पाँच कितना हो गया दस, यानी कितना आ गया एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अब हमें इसकी इस तनाव बल की मान ज्ञात करना है। तो ये तनाव बल बेसिकली क्या कर रहा है, इस पूरे सिस्टम को त्वरण प्रदान कर रहा है। ये पूरा सिस्टम इस तरफ त्वरित है, एक्सेलरेटेड है। तो ये जो टी वन होगा बच्चों वो किसके बराबर होगा, इस पूरे सिस्टम को, यानी तीन प्लस पाँच eight, three plus five is eight, इसको एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर रहा है। तो टी वन हमारे पास होगा एट इंटू वन, यानी कितना हो जाएगा आठ न्यूटन। तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा बच्चों वो क्या आ जाएगा आठ न्यूटन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
A block of mass m is placed on a smooth wedge of inclined inclination theta. The whole system is accelerated horizontally so that the block does not slip on the wedge. Force exerted by the wedge on the block has a magnitude. तो हमें जैसा दिया हुआ है कि पूरा निकाय क्षैतिज दिशा में त्वरित है और जो पिंड है वो नत तल पर फिसल नहीं रहा है। अगर फिसल नहीं रहा है तो उसकी क्या कंडीशन होगी वो भी हम डिराइव कर लेंगे यहाँ से। तो कुछ इस तरीके से मान लीजिए हमारे पास में एक इंक्लाइंड प्लेन है, इसके ऊपर यहाँ पर हमने एक ब्लॉक रखा हुआ है एम जी, तो ऑब्वियसली इसके दो कंपोनेंट हम बना सकते हैं, एम जी साइन थीटा और यहाँ पर हमारा जो कंपोनेंट हो जाएगा वो हो जाएगा एम जी कोस थीटा। ये हम अच्छे तरीके से जानते हैं। अब हमें कहा है the whole system is accelerated horizontally, तो मान लो ये पूरा सिस्टम किधर एक्सेलरेटेड हो रहा है, इधर, तो इस वेज के रिस्पेक्ट में इसके ऊपर एक स्यूडो फोर्स लगेगा क्योंकि ये एक्सेलरेटेड फ्रेम है, तो ये हमने लगा दिया स्यूडो फोर्स एम ए। ये थीटा है तो ये हो गया 90 माइनस थीटा, करेक्ट, ये 90 माइनस थीटा हो गया, तो ये वाला जो एंगल हो गया वो कितना हो गया, थीटा। तो इस एम ए के दो कंपोनेंट बनेंगे, एक इस डायरेक्शन में एम ए कोस थीटा और एक अलोंग the incline plane क्या बन जाएगा, एम ए साइन थीटा। एक नॉर्मल रिएक्शन आएगी ऊपर एन। तो अगर ये ब्लॉक जो है वो मूव नहीं कर रहा है, फिसल नहीं रहा है, जैसा कि मैं दे रखा है the block does not slip on the wedge, तो इसका मतलब है ये M A cos theta it will be balanced by M G sine theta. तो एम से एम ये कैंसिल हो जाएगा, ए बराबर हो जाएगा G sine theta by cos theta, A कितना हो जाएगा जी टेन थीटा। ये तो आ गई एक कंडीशन कि एक्सेलरेशन कितना हो हॉरिजॉन्टली, कि ये ब्लॉक जो है इसके ऊपर क्या नहीं करे, स्लाइड नहीं करे। अब दूसरी बात हमारे को निकालना है force exerted by the wedge on the block. तो वेज ब्लॉक पर जो फोर्स अप्लाई कर रहा है या जो इसके ऊपर लगा रहा है वो है नॉर्मल रिएक्शन। तो बेसिकली हमें नॉर्मल रिएक्शन निकालनी है। तो normal reaction will be equal to, अगर मैं इस perpendicular to the incline plane इसको बैलेंस करूं इसके ऊपर फोर्सेस को, क्योंकि ये मूव नहीं कर रहा है, तो वो हो जाएगा M G cos theta plus M M A sine theta. तो ए की जगह मैंने रख दिया जी टेन थीटा और साइन थीटा हमारे पास है, ये था एम ए साइन थीटा, तो एम ए की जगह रख दिया G tan theta. Normal reaction comes out to be M G cos theta plus M G sine theta by cos theta, तो ये बन जाएगा sine square theta by cos theta, cos theta. LCM ले लेते हैं, तो एम जी इसको इधर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा cos square theta plus sine square theta divide by cos theta. अब हम जानते हैं cos square theta plus sine square theta कितना होता है, वन। तो नॉर्मल रिएक्शन बच्चों हमारे पास क्या आ जाएगी, M G by cos theta. तो यही वो फोर्स है जो ये वेज इस ब्लॉक पर लगा रहा है, ठीक है। तो इसका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा M G by cos theta, यानी सेकंड ऑप्शन जो है इसका आंसर आ जाएगा। ओके, चलें आगे, नेक्स्ट मूव करते हैं बच्चों।
A body of mass 5 kg is suspended by a spring balance on an inclined plane as shown in the figure. एक 5 किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु एक नत तल पर चित्रानुसार रखी हुई है। स्प्रिंग तुला का पाठ्यांक क्या होगा, स्प्रिंग बैलेंस कितना मेजर करेगा? तो ये हमारा स्प्रिंग बैलेंस है। तो ये किसको मेजर करेगा, जो इस स्ट्रिंग के अंदर टेंशन आएगी, और टेंशन कितनी आएगी, जितना इसके ऊपर इस साइड में फोर्स लगेगा। हम जानते हैं अलोंग the inclined plane जो फोर्स होता है वो होता है एम जी साइन थीटा। तो एम हमारे को दे रखा है 5, तो जो टेंशन होगी वही इस स्प्रिंग तुला का पाठ्यांक होगा, या कह सकते हैं कि the reading of the spring balance होगी। एम मतलब 5, जी मतलब 10, साइन 30, साइन 30, तो 50 into one by two, so the reading will be 25 newton. तो 25 न्यूटन बस हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे। Two blocks A and B of masses 2m and m respectively are connected by a massless and inextensible string. The whole system is suspended by a massless spring as shown in the figure. ये massless spring है हमारे पास में। The magnitudes of the acceleration of A and B immediately after the string is cut are respectively. A और B के त्वरणों का परिणाम just after the string is cut. तो बच्चों ये स्ट्रिंग है हमारे पास में। अब हमारे पास में ये प्रॉपर्टी होती है कि जैसे ही हम इस स्ट्रिंग को कट करते हैं तो स्ट्रिंग के अंदर जो टेंशन होती है वो तो तुरंत जीरो हो जाती है, पर जो स्प्रिंग होती है उसके अंदर जो आपने टेंशन डेवलप कर रखी है वो एकदम से जीरो नहीं हो पाती है, उसको थोड़ा टाइम चाहिए। और इसमें हमसे एक्सेलरेशन पूछे हैं कि आप तुरंत बताइए इमीडिएटली। तो जैसे ही मैं ये कट करूंगा, जैसे ही मैं ये कट करूंगा तो ये तो तुरंत नीचे गिर जाएगा, किससे, जी एक्सेलरेशन से। तो मेरे को बी वाले का तो पता है कि जी आंसर आएगा, ये तो तुरंत टेंशन जीरो हो जाएगी। ए वाले के लिए हम क्या करते हैं, इसके ऊपर जो फोर्सेस लगे हैं वो देखते हैं पहले कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं। तो हमने कहा कि इसके ऊपर टोटल कितना मास लगा हुआ है, थ्री एम, तो यानी इसके ऊपर जो टेंशन होगी टी डैश वो कितनी होगी, थ्री एम जी, जो इस स्प्रिंग को महसूस हो रही होगी। इस वाली स्ट्रिंग के अंदर एक टेंशन आ रखी होगी, कितनी, दोनों तरफ टेंशन होती है हम जानते हैं, मैं एक बना देता हूँ इसके अंदर। इसके अंदर जो टेंशन होगी T, it will be equal to M G. तो अगर मैं नीचे वाली बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो इसके ऊपर जो टेंशन होगी it will be M G, और अगर मैं इस टू एम मास वाली बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो इसके ऊपर, ऊपर तो लग रहा है थ्री एम जी जैसा कि हमें दिखाई दे रहा है, ये नीचे की साइड में ये वाली टेंशन लग रही है और साथ में इसका वेट लग रहा है टू एम जी। ठीक है, तो इसके ऊपर नेट फोर्स कितना होगा, इसके ऊपर नेट फोर्स होगा हमारे पास में T is equal to क्योंकि बैलेंस्ड है तो हम कोई भी एक डायरेक्शन ले सकते हैं। सपोज मैंने ले ली एम जी माइनस टी, ये हमारे पास में नेट फोर्स लग रहा है किस पर, इस बी ब्लॉक पर, बी ब्लॉक पे नेट फोर्स। अब जैसे हमने कहा टेंशन तुरंत जीरो हो जाएगी, जैसे हम कट करेंगे टेंशन तुरंत जीरो, तो ये हो जाएगी तुरंत जीरो। एफ बी मतलब एम ए, यानी इस बी का acceleration, it will be equal to M G, ये दोनों कैंसिल, तो A B will be equal to G. ये जैसे मैंने आपको बताया भी था, जैसे ही ये कटेगा तुरंत ये नीचे गिरेगा, तो ए बी जो होगा वो तो कितना हो जाएगा जी एक्सेलरेशन, ये जी एक्सेलरेशन से तुरंत नीचे गिर जाएगा। नेट फोर्स कितना है M G minus T, T तुरंत जीरो हो जाता है, लेकिन स्प्रिंग फोर्स तुरंत जीरो नहीं होता है। अब आते हैं इसके ऊपर, ये टू एम वाले मास के ऊपर, टू एम वाले मास के ऊपर नेट फोर्स कितना लग रहा है, यानी ए ब्लॉक पर, इस ए ब्लॉक पर, इस पर लग रहा है three M G plus T minus, यानी ये नीचे के फोर्स है तो इसको हम ऐसे लिख देते हैं minus T plus two M G, ठीक है। तो इसके ऊपर एफ ए को मैं क्या लिख सकता हूँ, जैसे ये स्प्रिंग कटेगी एफ ए को मैं लिख सकता हूँ two M into A of A acceleration. F A क्या होगा, एम ए, ये जो इसको नेट एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा जैसे स्प्रिंग कटेगी। तो ये कितना हो जाएगा हमारे पास में थ्री एम जी, तो थ्री एम जी हमारे पास कितना हो गया, टेंशन जैसे ही हमने स्प्रिंग काटी ये जीरो हो गई, तो three M G minus two M G, ये एम सारे कैंसिल, तो ए हमारे पास कितना हो जाएगा three G minus two G is G, और ये दो नीचे आ जाएगा तो जी बाई टू। तो ये हमारे पास में बच्चों दो आंसर आ जाएंगे कि ए बी जो हमारे पास है वो तो आ गया जी और ए ए हमारे पास आ गया जी बाई टू। तो जो हमारे पास आंसर आएंगे जी बाई टू और जी, ए का एक्सेलरेशन हो जाएगा जी बाई टू और ये हो जाएगा जी, यानी सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट सॉल्यूशन बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों question number nine, two blocks are in contact on the frictionless table, one has a mass m and another is 2m. A force F is applied on 2m as shown in the figure. Now the same force F is applied from the right on m. Okay, in the two cases respectively the ratio of force of contact between the two blocks will be. तो जैसा कि मैं दे रखा है चित्रानुसार दो एम द्रव्यमान पर एक बल F लग रहा है। अब यदि m द्रव्यमान पर समान बल दाईं तरफ से लगे तो हमें बताना है दोनों स्थितियों के अंदर संपर्क बलों का अनुपात क्या होगा। तो देखिए अगर हम दोनों ही स्थितियों की तुलना करें बच्चों तो इसके ऊपर त्वरण कितना लगेगा हमारे पास में, net force divide by total mass that is three M. और इसमें भी यही केस है, इसमें भी सेम त्वरण लगेगा, ए बराबर एफ बटे थ्री एम। अब जब इसके ऊपर ये बल लगाएगा तो ये इसके ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा, इसको मैं एन वन बोल देता हूँ, और ये इसके ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा, इसको भी मैं एन वन बोल देता हूँ।
तो एक्सेलरेशन किस दिशा में होगा, इस इस दिशा के अंदर होगा, इस डायरेक्शन के अंदर होगा। तो ये जो स्मॉल एम वाला मास है, अगर मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊँ स्मॉल एम वाले मास का, तो ये एन वन लग रहा है इस पे इस तरफ और ये एक्सेलरेट हो रहा है इस तरफ, यानी ये एन वन जो है वो इस एम वाले ब्लॉक को क्या कर रहा है, एक्सेलरेट कर रहा है, यानी एफ बाय थ्री एम, यानी इसके ऊपर एन वन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एफ बाई थ्री। यही नॉर्मल रिएक्शन है इन दोनों के बीच में, फोर्स ऑफ कॉन्टैक्ट। अब इसके ऊपर बात करते हैं, तो ये वाला जो ब्लॉक है वो इसके ऊपर एक एन टू लगाएगा और ये वाला ब्लॉक इसके ऊपर एक एन टू लगाएगा। अगर मैं टू एम वाले का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो एन टू लग रहा है इस डायरेक्शन में और ये सिस्टम एक्सेलरेट हो रहा है इस डायरेक्शन में, तो N two will be accelerating this body, तो N two will be equal to two M into A, A is F by three, तो ये हमारे पास हो जाएगा एफ बाई थ्री एम, ये हो जाएगा एम से एम कैंसिल होके टू एफ बाई थ्री। अगर मैं इन दोनों का रेशो लेता हूँ बच्चों, N one by N two करता हूँ तो N one by N two कितना हो जाएगा, F by three divide by two F by three, यानी वन बाई टू। तो ये हमारे पास आ जाएगा बच्चों सेकेंड ऑप्शन। ओके, नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पे। Block of 15 kg mass is suspended by a string on a frictionless inclined plane of inclination angle 30 degree. The tension in the string will be. एक घर्षण रहित नस समतल कोण 30 डिग्री पर एक 15 किलोग्राम द्रव्यमान का गुटका रस्सी से बांधा गया तो रस्सी पर तनाव बल कितना होगा। तो एक इस तरीके से हमारे पास सिचुएशन है, ये 30 डिग्री दे रखा है हमारे को। मान लीजिए यहाँ से हमने एक गुटका बाँध रखा है 15 के जी का, ठीक है। तो हमें बताना है कि इस रस्सी के अंदर टेंशन फोर्स कितना होगा। तो अब इस टेंशन फोर्स फोर्स जो है हमारे पास में वो किसके बराबर होगा, यहाँ हम जानते हैं अलोंग द इंक्लाइन प्लेन इसके ऊपर जो फोर्स लगता है वो लगता है एम जी साइन थीटा। तो T will be equal to fifteen G sine thirty, sine thirty मतलब वन बाई टू। तो बच्चों ये आ जाएगा हमारे पास सिंपल 75 न्यूटन, करेक्ट। चलें आगे। An object placed on an inclined plane starts sliding when the angle of inclination becomes 30 degree. The coefficient of static friction between the object and the plane. तो बच्चों ये अगर आप याद करें तो हमारे पास में एंगल ऑफ रिपोज जो होता है उसकी यही डेफिनेशन होती है कि हम कि हम मिनिमम ये एंगल कितना कर दें कि the block is just start sliding. ये मिनिमम एंगल हम कितना कर दें कि ये जो ब्लॉक है वो इसके जस्ट स्टार्ट मतलब जस्ट स्लाइडिंग की कंडीशन में आ जाए, जस्ट मूव करना स्टार्ट कर दे, तो उस वक्त जो हमारे पास में कंडीशन होती है उसको हम इस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ रिपोज। और हम जानते हैं कि जो एंगल ऑफ रिपोज होता है हमारे पास में वो होता है म्यू एस के बराबर। हमसे यही पूछा है इनके बीच में स्थैतिक घर्षण गुणांक क्या होगा, कोफिशिएंट ऑफ स्टैटिक फ्रिक्शन, तो वो टेन थीटा के बराबर होगा। तो जैसा कि हमें दिख रहा है कि ये 30 डिग्री के लिए tan thirty is one by root three. तो एंगल ऑफ रिपोज की डायरेक्ट डेफिनेशन हम यहाँ पर यूज कर सकते हैं। एंगल ऑफ रिपोज यानी वो मिनिमम एंगल जिसके ऊपर this body is just start sliding, तो हम उसको कहते हैं एंगल ऑफ रिपोज। और एंगल ऑफ रिपोज किसके बराबर होता है, उसका टेन थीटा म्यू एस के बराबर होता है। करेक्ट। चलते हैं आगे। A block rest on a rough inclined plane making an angle 30 degree with the horizontal. The coefficient of static friction between the block and the plane is 0.8. If the friction force on the block is 10 Newton, the mass of the block is. तो जैसा कि मैं दिया हुआ है, क्षैतिज से 30 डिग्री कोण पर झुके हुए खुरदरे तल पर एक गुटका विराम स्थिति के अंदर है। एक गुटका जो है वो विराम की स्थिति के अंदर है जब ये कोण हम ले रहे हैं 30 डिग्री, ठीक है। तल और गुटके के बीच में स्थैतिक घर्षण गुणांक कितना है, 0.8, यानी म्यू की वैल्यू हमारे को क्या दे रखी है, 0.8। तो हमको दे रखा है ये विराम की स्थिति के अंदर है, गुटके पर लग रहा घर्षण बल, हमें अब घर्षण बल निकालने की जरूरत नहीं है, ये गुटका नीचे जा रहा होगा तो इसके ऊपर घर्षण बल ने इसको रोका हुआ होगा, और घर्षण बल ने जब इसको रोका हुआ है तो हम ये कह सकते हैं कि वो 10 न्यूटन के बराबर है। और ये 10 न्यूटन किसको बैलेंस कर रहा है, इसके एम जी साइन थीटा को बैलेंस कर रहा है along the incline plane, weight का component M G sine theta. तो यानी ये 10 न्यूटन ही किसके बराबर हो जाएगा बच्चों, इसमें हमें फ्रिक्शन का कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन लेने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। It will be equal to M G sine theta that is one by two. तो ये दोनों आपस में कैंसिल हो जाएंगे और एम हमारे पास में आ जाएगा 2। तो हमें यही निकालना था, mass of the block, so it will become 2 newton, ठीक है, करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दे रखा है, 3 blocks of masses 2 kg, 3 kg and 4 kg are placed one over the other as shown in the figure. Calculate the force exerted by the block of mass M, uh, block of mass 2 kg on the third block. तो जैसा कि हम देख पा रहे हैं बच्चों, यहाँ पर इस सिचुएशन में अगर हम बात करें तो ये वाला ब्लॉक इसके ऊपर नीचे नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा और ये 3 kg वाला इसके ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगाएगा। अगर मैं 2 kg वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बनाता हूँ, इस 2 kg वाले ब्लॉक का, तो हम देख सकते हैं कि इसके ऊपर 2g लग रहा है नीचे और n लग रहा है ऊपर। सो ये क्योंकि रेस्टिंग पर है इस वजह से n इस 20 यानी 2 इंटू जी को क्या कर रहा होगा, बैलेंस, और यही वो फोर्स है जो इन दोनों के बीच में लग रहा है। तो यही हमसे पूछा है, calculate the force exerted by the block of mass 2 kg on the 3 kg block. इसने इसके ऊपर कितना लगाया, 20 न्यूटन। सो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A pendulum of mass m is suspended from a ceiling of a train moving with an acceleration a as shown in the figure. Find the angle theta in equilibrium position. तो हमें बता रखा है कि एक m द्रव्यमान का एक लोलक है, a द्रव्यमान से गतिमान रेलगाड़ी की छत से निलंबित है। ओके, जैसा कि हमें चित्र में दिखाया हुआ है। साम्यावस्था की स्थिति में थीटा कोण का मान क्या होगा, ये हमसे पूछा है। तो क्योंकि ये पूरा का पूरा सिस्टम एक्सेलरेटेड है, तो इस सिस्टम या इस आप कह सकते हैं रेलगाड़ी के रिस्पेक्ट में, ये क्योंकि एक नॉन इनर्शियल रेफरेंस फ्रेम है, तो इसके ऊपर एक स्यूडो फोर्स लगेगा इस डायरेक्शन में और mg लगेगा इस डायरेक्शन में, ठीक है। और जैसा कि मैं बता रखा है कि ये जो स्थिति है वो साम्यावस्था की स्थिति है, तो हमें बताना है कि ये वाला जो हमारे पास एंगल है थीटा, ये किसके बराबर होगा, क्योंकि ये अपनी जगह पर साम्यावस्था में मतलब रुका हुआ है, रुका हुआ है। तो इस स्थिति के अंदर अगर मैं टेन थीटा निकालना चाहूँ तो बच्चों टेन थीटा हमारे पास कितना हो जाएगा, perpendicular which is equal to M A divide by M G. तो ये थीटा कितना हो जाएगा हमारे पास, tan inverse A by G. तो फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं बच्चों। A horizontal force of 10 Newton is necessary to just hold a block stationary against a wall. The coefficient of friction between the block and the wall is 0.2. The weight of the block will be. तो जैसा कि हमें दिया हुआ है बच्चों, इसके ऊपर 10 न्यूटन का फोर्स लग रहा है, यानी कि ये जो दीवार है इसके ऊपर जो नॉर्मल रिएक्शन लगाएगी वो भी 10 न्यूटन की होगी, और ये नीचे गिरने वाला है, यानी इसके ऊपर इसका वेट लगेगा mg नीचे। और हमें दिया हुआ है the coefficient of friction between the block and the wall is mu is equal to 0.2, और इसमें हमें दिया हुआ है 10 newton is necessary to just hold. Just hold का मतलब है कि हम यहाँ स्टैटिक फ्रिक्शन की कंडीशन में है या लिमिटिंग फ्रिक्शन की कंडीशन में है, लिमिटिंग स्टैटिक फ्रिक्शन की कंडीशन में है। तो इसका मतलब है कि इसके ऊपर यहाँ लग रहा होगा लिमिटिंग फ्रिक्शन, और हम जानते हैं कि लिमिटिंग फ्रिक्शन जो है यही इसको होल्ड करके रखा होगा, इसने mg को बैलेंस कर रहा होगा। लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है mu S into N. Limiting friction कितना होता है, म्यू एस इंटू एन। तो म्यू एस हमारे पास में जैसा कि हमें दे रखा है 0.2 है, और एन जैसा कि हमें बताया है कि ये 10 न्यूटन इधर लग रहा है तो नॉर्मल रिएक्शन उतनी ही यहाँ पर लगेगी, तो ये हो जाएगी 10 एम इंटू टेन। जी की वैल्यू 10 रखते ही एम आ गया हमारे पास 0.2, और हमारे को यहाँ पर निकालना है वेट ऑफ द ब्लॉक। तो वेट निकालना है बच्चों, तो ये तो 0.2 आ ही गया है, वेट हमारे पास हमें आ जाएगा एम जी यानी 0.2 इंटू जी, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी न्यूटन, अ, टू न्यूटन, ये आ जाएगा हमारे पास 2 न्यूटन, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, Question number 16, a block is kept on a frictionless inclined plane, inclined surface with an angle of inclination alpha. The inclination is given an acceleration a to keep the block stationary, then a is equal to. तो ये बच्चों बस अभी हमने थोड़ी देर पहले यही क्वेश्चन किया था। ये एक्सेलरेशन से इधर मूव कर रहा है तो इसके ऊपर वेट लग रहा होगा नीचे और इधर लग रहा होगा एम जी कॉस अल्फा, इधर लग रहा होगा एम जी साइन अल्फा, और इस वेज के रेस्पेक्ट में इधर लग रहा होगा एम ए। ये थीटा है तो ये 90 माइनस थीटा हो जाएगा। इस 90 माइनस थीटा का इस डायरेक्शन के अंदर जो हमारे पास में जो कंपोनेंट आएगा ये थीटा एंगल हो जाएगा, तो वो आ जाएगा एम ए कॉस थीटा। और क्योंकि ये ब्लॉक अपनी जगह पर मूव नहीं कर रहा है, इसको स्टेशनरी हमने रखना है, इसका मतलब एम जी, ये अल्फा है एंगल सारे, तो विल टेक इट अल्फा। तो इसका मतलब है M g sine alpha will be equal to M g cos alpha, M A cos alpha. तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे और ए हमारे पास आ जाएगा g sine alpha by cos alpha यानी टेन अल्फा। तो ये बस वही क्वेश्चन, अ, हमने यहाँ पर देखा है, तो ये हमारे पास में सेकंड ऑप्शन जो है इसका करेक्ट सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है, चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। तो हमें देखा graph between friction F and applied force F A P will be. तो ये बिल्कुल कॉन्सेप्चुअल बेसिक क्वेश्चन है बच्चों। हम जानते हैं कि जो हमारे पास में स्टैटिक फ्रिक्शन होता है वो एक सेल्फ एडजस्टिंग फोर्स है। इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे हम फोर्स अप्लाई करते हैं और बॉडी अगर मूव नहीं कर रही है तो वो उस अप्लाइड फोर्स के हिसाब से खुद को बैलेंस करती है। इसका मतलब है कि जितना अप्लाइड फोर्स होता है उतना लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है, जितना अप्लाइड फोर्स होता है उतना ही स्टैटिक फ्रिक्शन होता है, सॉरी जितना अप्लाइड फोर्स होता है उतना ही स्टैटिक फ्रिक्शन होता है। तो इसका मतलब है ये अप्लाइड फोर्स स्टैटिक फ्रिक्शन के क्या होगा, प्रोपोर्शनल होगा। तो हमें ये लाइन दिखाई पड़ती है। उसके बाद में हमें एक एफ एस यानी स्टैटिक फ्रिक्शन की मैक्सिमम वैल्यू मिलती है which is called limiting friction. और उसके बाद में फिर जैसे ही सारे बॉन्ड्स ब्रेक हो जाते हैं तो बॉडी लिमिटिंग फ्रिक्शन की कंडीशन के अंदर जस्ट, uh, बिगिन टू स्लाइड होती है, और जैसे ही सारे बॉन्ड्स ब्रेक हो जाते हैं तो वो फ्रिक्शन जो है नए बॉन्ड्स के साथ में उतनी मजबूती के साथ में नहीं बन पाता है। तो इस वजह से जो नया फ्रिक्शन हमारे पास में होता है उसको हम कहते हैं काइनेटिक फ्रिक्शन, जो बॉडी के मूवमेंट के, जब बॉडी मूवमेंट करती है तो उसको उसके रिलेटिव मोशन को अपोज करता है। तो उसकी जो वैल्यू होती है वो लिमिटिंग फ्रिक्शन से कम होती है, और काइनेटिक फ्रिक्शन जो होता है वो क्या होता है, कांस्टेंट होता है। तो यहाँ से यहाँ तक जैसा कि हमने कहा कि ये स्टैटिक फ्रिक्शन है, ये लिमिटिंग फ्रिक्शन का पॉइंट है, और यहाँ से यहाँ तक ये काइनेटिक फ्रिक्शन है। तो ये फर्स्ट ऑप्शन है जो है हमारा वो करेक्ट सोल्यूशन बनता है, क्योंकि kinetic friction will remain constant और limiting friction is the maximum value of friction and this F S is a self adjusting force which is always equal to the, the force applied. तो आगे बढ़ते हैं बच्चों।
If mu s, mu k and mu are the coefficient of static friction, sliding friction and rolling friction, then तो हम जानते हैं सबसे ज़्यादा जो हमारे पास में होता है वो होता है म्यू एस, उसके बाद जो हमारे पास में आता है बच्चों वो आता है म्यू के, और जो रोलिंग फ्रिक्शन होता है वो सबसे कम होता है। ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, हम जानते हैं इसके बारे में, तो बड़ी आसानी से हम इसका जो आंसर है वो थर्ड ऑप्शन टिक कर देंगे, correct. Next question is rank the launch angle for the five paths in the figure below with respect to the time of flight from the shortest time of flight to the longest. तो हमें क्या करना है बच्चों इसके अंदर कि हमारे को कुछ अलग-अलग लॉन्चिंग एंगल्स पर या कह सकते हैं एंगल ऑफ प्रोजेक्शन पर हमारे को कुछ, अ, प्रोजेक्टाइल्स के पाथ दे रखे हैं। हमें ये बताना है कि टाइम ऑफ फ्लाइट जो होगा वो किस तरीके से हम अरेंज करेंगे। सबसे पहले शॉर्टेस्ट टाइम आएगा फिर लॉन्गेस्ट। तो हम जानते हैं कि जो हमारा टाइम ऑफ फ्लाइट होता है वो होता है two u sine theta by g. अब सबके लिए, सबके लिए हमको, अ, जो वेलोसिटी है वो सेम दे रखी है, जैसा कि दे रखा है 50 मीटर पर सेकेंड फॉर ऑल। जो वेलोसिटी है वो क्या है, 50 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं बच्चों कि जो टी होगा वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, साइन थीटा के। टी जो है वो किसके प्रोपोर्शनल होगा, साइन थीटा के। अगर टी साइन थीटा के प्रोपोर्शनल होगा, और हम जानते हैं कि साइन थीटा के अंदर 0 से 90 डिग्री के बीच में, 0 से 90 डिग्री के बीच में जैसे जैसे एंगल बढ़ता है वैसे वैसे साइन थीटा का वैल्यू भी बढ़ता है। तो जैसे जैसे हमारे पास में एंगल की वैल्यू बढ़ती जाएगी वैसे वैसे टाइम ऑफ फ्लाइट यानी साइन थीटा की वैल्यू बढ़ती जाएगी और फिर टाइम ऑफ फ्लाइट की भी वैल्यू बढ़ती जाएगी। तो अगर हम ध्यान से देखें तो इसके अंदर कंटिन्यूसली इंक्रीजिंग एंगल जो है वो फर्स्ट ऑप्शन में है केवल 15, 30, 45, 60 एंड 75। So first option will be our correct answer, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, An object is projected with a velocity of 20 meter per second, making an angle of 45 degree with the horizontal. The equation of the trajectory is h is equal to x minus bx square, where h is the height, x is the horizontal distance and a and b are the constants. The ratio of a and b. तो जैसा कि हमें दे रखा है बच्चों कि ये जो h है वो किसके बराबर है, ax minus bx square, ठीक है। और हमें a by b का रेशो बताना है, वेलोसिटी 20 मीटर पर सेकंड है और जो इसका एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है वो है 45 डिग्री। तो इसमें अगर बच्चों अपन ax को कॉमन ले लें तो हमारे पास क्या बचेगा, 1 minus b x square divide by a x. तो h कितना बनेगा बच्चों हमारे पास में, ए एक्स, और यहाँ से एक x cancel हो जाएगा, 1 माइनस इसको नीचे ले जाओ तो a by b। अब बच्चों अगर आप ध्यान से देखें तो ये हमारे पास में एक प्रक्षेप्य की समीकरण आती है। प्रक्षेप्य पथ की समीकरण जो होती है वो होती है h is equal to x tan theta one minus x by r. ये हमारे पास में प्रक्षेप्य पथ की समीकरण होती है परास के पदों में, किसके, क्षैतिज परास के पदों में, हॉरिजॉन्टल रेंज के टर्म्स में। तो ये हमारे पास प्रोजेक्टाइल की इक्वेशन आ जाती है, करेक्ट। अगर मैं यहाँ से कंपेयर करूँ तो यहाँ टेन थीटा जो है वो ए के बराबर है, यहाँ एक्स आई गया, यहाँ वन आई गया, एक्स और ए बाई बी की जगह क्या है, रेंज। तो अब मेरा क्वेश्चन रिड्यूस हो गया, अब मेरे को ए बाई बी की जगह क्या निकालनी है, रेंज। तो हमारे पास जो रेंज है बच्चों वो होती है यू स्क्वायर यानी twenty square sine two theta, sine two theta, तो फोर्टी फाइव डिग्री का एंगल है, टू थीटा मतलब नाइन्टी डिवाइड बाई जी। और जैसे मैंने आपको कहा कि अगर मैं इसको इससे कंपेयर करूंगा तो आर की वैल्यू क्या मिलेगी, ए बाई बी। तो मेरे को आर की वैल्यू निकालनी है, वही ए बाई बी की वैल्यू है। तो आर की वैल्यू की जगह यानी ए बाई बी की जो वैल्यू होगी वो हमारे पास कितनी आ जाएगी, ये वन हो जाएगा, फोर हंड्रेड बाई टेन, ये आ जाएगी हमारे पास फोर्टी रेशो वन। तो बच्चों हमारे पास में ए बाई बी का रेशो आ जाएगा फोर्टी रेशो वन, यानी ये फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों। A ball whose kinetic energy Z is projected at an angle of 45 degree to the horizontal, the kinetic energy of the ball at the highest point of the flight. तो बच्चों हमेशा याद रखिएगा कि हमारे पास में अगर हम इसको के काइनेटिक एनर्जी से इसको अगर किसी प्रोजेक्टाइल को हम क्या कर रहे हैं, लॉन्च कर रहे हैं, तो हाईएस्ट पॉइंट पर जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो इस के की कॉस स्क्वायर थीटा टाइम्स होती है। इसको हम प्रूव भी कर सकते हैं। स्टार्टिंग के अंदर मान लो अगर आप इसकी वेलोसिटी u ले लो तो हम जानते हैं कि यहाँ पर इसकी वेलोसिटी कितनी होती है, u cos theta. तो अगर मैं यहाँ पर इसके लिए k की वैल्यू कितनी हो जाएगी, हाफ एम यू स्क्वायर, अगर इस प्रोजेक्टाइल का मास जो है वो एम यू एम है, और यहाँ पर मैं मान लेता हूँ कि के डैश है हमारे पास एनर्जी, तो ये कितनी हो जाएगी, half m u square cos square theta, क्योंकि यू कॉस थीटा वेलोसिटी है। के डैश यहाँ से कितना हो जाएगा, हाफ एम यू स्क्वायर की जगह आपने रख दिया के कॉस स्क्वायर थीटा। तो ये छोटा सा प्रूफ भी है इसका, आप चाहो तो इसको ऐसे भी याद रख सकते हो। तो जैसा कि हमें दिया हुआ है कि लॉन्चिंग के टाइम पे हमारा एंगल कितना है 45, तो हमारे पास जो के डैश की वैल्यू है वो हो जाएगी के, यहाँ पर के की जगह हमें ई दे रखा है, कॉस स्क्वायर 45, कॉस 45 होता है वन बाई रूट टू, उसका स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा ई बाई टू। हमारे पास में ई बाई टू यानी थर्ड ऑप्शन जो है वो इसका करेक्ट सोल्यूशन आ जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। 22, a projectile can have same range r for two angles of projection. If t1 and t2 be the time of flights in the two cases, then the product of the two times of flight is directly proportional to, तो दोनों product of the two time of flights is directly proportional to कितना होगा? तो जैसे हमें दे रखा है बच्चों, इनकी रेंजेस सेम है। रेंज सेम कब मिलती है हमें प्रोजेक्टाइल में? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स के लिए, थीटा और 90 माइनस थीटा एंगल के लिए। तो टी वन के लिए जब एंगल थीटा है तो मैं लिख सकता हूँ two u sine theta by g, और टी टू के लिए जब एंगल हमारा हो जाएगा 90 माइनस थीटा, क्योंकि थीटा और 90 माइनस थीटा के ऊपर रेंज क्या होती है? सेम, तो ये हो जाएगा two u sine 90 minus theta divide by g. तो टी टू हमारे पास आ जाएगा two u cos theta divide by g. इन दोनों को अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ T one into T two, तो मुझे क्या मिलेगा? इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, four u square sine theta cos theta divide by g square. अब हम जानते हैं two u square sine theta cos theta, two u square sine theta cos theta, इधर ऊपर क्या बचा टू, नीचे क्या बचा जी, डिवाइड बाई जी। ये बच्चों हमारे पास होती है रेंज, इसी को ही two sine theta cos theta को हम साइन टू थीटा लिख देते हैं। तो ये हमारे पास होती है रेंज, यानी हमारा जो ये टी वन टी टू है it will be proportional to the range, क्योंकि बाकी सब तो कांस्टेंट है। तो रेंज जो है आर हमारे पास इसका करेक्ट सॉल्यूशन आ जाएगा। Next question is the horizontal and vertical displacement travelled by a particle in time t are given by x is equal to 60 and y is equal to 8t minus 5t square. If g is 10 meter per second square, then the initial velocity of the particle. तो कण का प्रारंभिक वेग कितना होगा, x और y हमें दे रखे हैं। तो बच्चों सबसे पहले निकालो x डायरेक्शन के अंदर वेलोसिटी, वो होगी dx by dt। dx by dt का मतलब इसका डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन कितना आ जाएगा 6। फिर हम निकालते हैं vy यानी dy by dt, y direction में वेलोसिटी, y डायरेक्शन में वेलोसिटी कितनी आ जाएगी, इसका डिफरेंशिएशन कितना आ जाएगा 8 माइनस टेन टी, करेक्ट। अब हमको क्या रखें इनिशियल की बात, यानी इनिशियल का मतलब होता है जब टाइम क्या हो जीरो, तो इनिशियली we x तो उतना ही रहेगा 6, क्योंकि इसमें तो टाइम पर डिपेंडेंसी नहीं है, और वी वाई कितना हो जाएगा टी को जीरो रखते ही 8। तो हमारे पास नेट जो, अ, इनिशियल वेलोसिटी है वो हमारे पास में, जैसे कि हम आंसर में देख लें मैग्नीट्यूड पूछा है हमसे, तो वो six square plus eight square यानी छत्तीस प्लस चौंसठ सौ हो जाएगा, और 10 हमारे पास में इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो second option will be the correct answer.
आगे चलते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 24 पर। A particle is projected with a velocity u at an angle alpha from point P. एक बिंदु P से एक कण को क्षैतिज से अल्फा कोण पर u वेग से प्रक्षेपित किया जाता है। यह क्षैतिज तल पर बिंदु Q से टकराता है। तो हमें बताना है P से Q तक जाने के लिए औसत वेग क्या होगा। बच्चों औसत वेग का सूत्र हमें अच्छे तरीके से मालूम है। औसत वेग का जो सूत्र होता है हमारे पास में वो होता है, अगर हम इस तरीके से देखें तो इसका जो एवरेज वैल्यू का जो फॉर्मूला होता है वो होता है डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम। अब डिस्प्लेसमेंट कितना है, यहाँ से हमने P point से इसको थ्रो किया और Q point पर ये वापस आ गया, तो डिस्प्लेसमेंट इसका है रेंज के बराबर, और टाइम कितना लगा है टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर। यानी बेसिकली हमारे को क्या करना है, इस एवरेज वेलोसिटी के अंदर इसका मैग्नीट्यूड ही निकाला हुआ है, डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम निकालना है। डिस्प्लेसमेंट पर यूनिट टाइम का मतलब है रेंज तो इसकी कितनी हो जाएगी, रेंज को हम बच्चों देखो और किस टर्म्स में लिख सकते हैं, two u x u y divide by g. ये भी एक रेंज का फॉर्मूला होता है, याद है हमें, u square sine two theta, two u square sine theta cos theta by g, और तीसरा two u x u y by g. U x यानी ये वेलोसिटी और यू वाई मतलब ये वेलोसिटी। ऐसे ही टाइम ऑफ फ्लाइट के लिए मैं लिख सकता हूँ two u y by g. Time of flight के लिए क्या लिख सकता हूँ, two u y by g, two u sine theta by g. तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, जी कैंसिल हो जाएगा, and we get u x, and u x is equal to u cos alpha. U x कितना हो जाएगा, you cos alpha के बराबर हो जाएगा। अगर हम इसको यू से थ्रो कर रहे हैं तो ये हम जानते हैं, तो ये हमारे पास में सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलें आगे। Next question is, a bomb is released by a horizontal flying aeroplane, the trajectory of the bomb is. तो हमारा कोई मान लीजिए प्लेन है, वो अगर मान लीजिए हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है तो इसके पास में एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी होगी u, और हम जानते हैं कि अगर कोई पार्टिकल u velocity से हम थ्रो करेंगे, इस पॉइंट से जैसे ही उसको हम रिलीज करेंगे तो वो एक हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन करता हुआ इस तरीके से ज़मीन पर आकर के टकराएगा, क्योंकि इसके पास में वर्टिकल डायरेक्शन में कोई वेलोसिटी नहीं है, जितनी भी है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वेलोसिटी है, और इसके ऊपर जो फोर्स लगेगा वो लगेगा नीचे की डायरेक्शन में, that is M G weight के बराबर। तो इसका जो पाथ होगा एक हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्टाइल मोशन करता हुआ ये कहाँ पर टकराएगा, नीचे टकराएगा। इसका मतलब है इसका पाथ कैसा होगा, एक पैराबोलिक पाथ, क्योंकि हम जानते हैं प्रोजेक्टाइल मोशन के अंदर जो पाथ होता है वो कैसा होता है, पैराबोलिक पाथ होता है, करेक्ट। नेक्स्ट मूव करते हैं आगे। A cricket ball is thrown at a speed 30 meter per second in a direction 30 degree above the horizontal. एक क्रिकेट गेंद को क्षैतिज से 30 मीटर पर सेकंड की चाल से 30 डिग्री ऊपर फेंका जाता है, ठीक है।
The time taken by the ball to return the same level, तो उसी, अ, लेवल पर आने में कितना समय लगेगा, तो टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर लगेगा, सिंपल सी बात है। इस तरीके से हम इसको देख सकते हैं। इसको यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना टाइम लगेगा, टाइम ऑफ फ्लाइट के बराबर। टाइम ऑफ फ्लाइट मतलब two u sine theta by g, two u sine theta by g. तो t will be equal to two into thirty, हमने इसको थर्टी डिग्री से लॉन्च किया है, तो sine thirty is one by two divide by g की वैल्यू हम रख देते हैं टेन, तो ये आ जाएगा तीन second, correct, तीन second will be the correct answer. चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों। The ceiling of a hall is forty metre high. For maximum horizontal distance the angle at which the ball may be thrown with a speed of 56 metre per second without hitting the ceiling of the hall. तो हमारी जो ये हॉल की छत है ये ग्राउंड से ये दी हुई है हमारे को कि 40 मीटर हाई है। अब हम ये चाहते हैं कि एक बॉल को हम थ्रो करें 56 मीटर पर सेकंड से, जो इसकी जो सीलिंग है उसको बिना टच किए मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर कर ले। ठीक है, अधिकतम क्षैतिज दूरी के लिए कोण क्या होना चाहिए जिस पर, अ, गेंद को 56 मीटर पर सेकंड चाल से हॉल की छत से बिना टकराए फेंका जा सके। तो हम ये कह सकते हैं बच्चों कि अगर हम इसको इस तरीके से थ्रो करें, ये जिसको जस्ट हिट करने से बचाते हुए यहाँ निकल आए, तो हम कह सकते हैं कि ये मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर करेगी। ठीक है ना, मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर करेगी जब मैं इसको जस्ट इसको बचाते हुए 40 मीटर से इसको जस्ट बचाते हुए हम यहाँ से यहाँ निकल आए। ठीक है, तो इस सिचुएशन के लिए हमारे पास में बच्चों पूछा है कि एंगल कितना होना चाहिए, ये एंगल हम कितने से लॉन्च करें इसको कि हमें मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस मिले। तो हम ये चाहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि हमें मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज चाहिए, तो हम चाहते हैं कि ये वाला जो हमारा एंगल हो ये जस्ट इसको, जस्ट इसको बिना टच किए यहाँ से यहाँ निकल जाए, यानी मैक्सिमम हाइट कितनी हो, 40 मीटर। तो एच जो होगा हमारे पास होगा वो होगा 40 you square, you square हमारे पास कितना होगा 56 स्क्वायर साइन स्क्वायर अल्फा, इसको अल्फा एंगल मान लेते हैं, बाई टू जी, क्योंकि हम जानते हैं हमारे पास मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला क्या होता है, u square sine square alpha divide by two g, तो हमने डायरेक्ट यूज कर दिया ये। ठीक है, तो साइन स्क्वायर अल्फा ये हमारे पास कितना हो जाएगा, ये 40 इंटू दो, तो ये हो जाएगा हमारे पास 800 by 56 square sine square alpha. तो ऊपर से इसको लिख सकता हूँ 400 इंटू दो, तो बीस रूट दो आ जाएगा, और नीचे कितना आ जाएगा 56।
ठीक है, ये हमने यहाँ दोनों के अंडर रूट ले लिए, तो ये अब हम साइन स्क्वायर अल्फा ख़त्म कर देते हैं। अब ये एंगल कितना होगा, तो अगर मैं इसको 1.4 ले लूँ तो ये हो जाएगा 2.8, अट्ठाईस बटे छप्पन यानी एक बटा दो। तो साइन अल्फा कितना आ गया एक बटा दो, तो अल्फा हमारे पास बच्चों कितना आ जाएगा 30 डिग्री। अल्फा हमारे पास में कितना आ जाएगा 30 डिग्री। तो 30 डिग्री एंगल पर मैं इसको जब थ्रो करूंगा, क्योंकि इससे और छोटे एंगल पे करूंगा बच्चों तो वैसे भी मेरे को मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज नहीं मिल पाएगी। इससे छोटे एंगल पर करूंगा तो मेरे को वैसे भी मैक्सिमम हॉरिजॉन्टल रेंज नहीं मिल पाएगी। ऐसा क्यों है? क्योंकि 45 पर तो मैक्सिमम हमारे को रेंज मिलती है, है ना, 45 पर तो मैक्सिमम रेंज मिलती है। तो मैं चाहता हूं कि मैं 45 के जितना ज़्यादा क्लोज पहुंच सकूं उतना ज़्यादा क्लोज पहुंचूं। तो 30 डिग्री हमारे पास में वो मैक्सिमम एंगल है जिस पर मैं इसको बिना टच किए फेंक सकता हूं। तो 30 degree will be the correct answer. Next question is 28. Two projectile are fired from the same point with the same speed at an angle of 60 degree and 30 degree. दो प्रक्षेप समान बिंदु से समान चाल के साथ प्रक्षेप कोणों क्रमशः 60 डिग्री और 30 डिग्री पर आ, गोली चलाते हैं। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? ठीक है, तो आ, इसके अंदर अगर हम देखें तो ये जो दो कोण हैं हमारे पास में, ये कौन से कोण कहलाते हैं बच्चों? कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स कहलाते हैं, थीटा और 90 माइनस थीटा। तो थीटा 30 है तो 90 माइनस थीटा कितना हो जाएगा 60। इन पर रेंज हमेशा क्या मिलती है? बराबर। तो इसका कॉन्सेप्चुअली हम आंसर दे सकते हैं, the ranges will be same and first option जो है वो उसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चले, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। Next question is question number 29। If R and H represent horizontal range and maximum height of the projectile, then the angle of projection with the horizontal. तो R और H horizontal range और मैक्सिमम हाइट है और हमें एंगल ऑफ प्रोजेक्शन इसका बताना है। ठीक है, तो देखिए बच्चों, जो हमारे पास में R होता है वो होता है two U X U Y by G. U X और यू वाई हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर इसकी इनिशियल वेलोसिटी है। और जो हमारे पास में बच्चों मैक्सिमम हाइट होती है वो होती है, मैक्सिमम हाइट हमारे पास में होती है U Y square divide by two G. अगर बच्चों मैं इसको इसके साथ भाग दे दूं, डिवाइड कर दूं, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो मेरे पास क्या बचेगा, ये टू ऊपर जाएगा तो ये बचेगा फोर, इसको मैं लिख सकता हूँ you cos theta, इसको मैं लिख सकता हूँ you sine theta, ये दोनों हो जाएंगे कैंसिल। तो आर बाई एच ये हो जाएगा फोर कॉट थीटा, या इसको मैं लिख सकता हूँ फोर बाई टेन थीटा।
तो इसका मतलब है r tan theta, cross multiply कर दिया, आर टेन थीटा कितना हो जाएगा फोर एच। तो बच्चों मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये रिलेशन आपको याद होना चाहिए, बिकॉज मैनी क्वेश्चंस ये आप डायरेक्ट यूज करेंगे, in many questions this will be used directly. तो खैर क्वेश्चन के लिहाज से देखा जाए तो टेन थीटा यहाँ पर आ गया हमारे पास फोर एच बाई आर, तो थीटा कितना आ जाएगा tan inverse four H divide by R. तो ये हमारे पास में करेक्ट आंसर आ जाएगा थर्ड। ठीक है, चलें आगे। Next is the speed of projectile at its uh, maximum height is root three by two times uh, if its initial speed. If the range of the projectile is p times the maximum height, यदि प्रक्षेपी के परास इसके द्वारा प्राप्त, प्राप्त अधिकतम ऊंचाई की p गुना है तो p किसके बराबर, ये हमसे पूछा है। तो जैसा कि हमें दे रखा है बच्चों कि जब हम किसी को थ्रो करते हैं इस तरीके से किसी थीटा एंगल के ऊपर, यहाँ पर स्पीड है मान लो u, तो हमें दिया हुआ है कि मैक्सिमम हाइट पर जो स्पीड है वो root three by times of initial speed है। यहाँ पर जो स्पीड होती है वो होती है you cos theta. तो जैसा कि हमें दिया हुआ है you cos theta जो है it is root three by two times of its initial speed. यहाँ से थीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, थर्टी डिग्री। अब हमको कहा है कि the range of the projectile is p times the maximum height. तो हमने अभी अभी आपको फॉर्मूला बताया था आर टेन थीटा किसके बराबर होता है, फोर एच। ठीक है, आर टेन थीटा किसके बराबर होता है, four H, very important formula. तो जैसा कि हमें दिया हुआ है कि range is p times the maximum height, range जो है वो इस मैक्सिमम हाइट की क्या है, पी टाइम्स, है ना। Range of the projectile is p times the maximum height. तो इसका मतलब है मैं इसको लिख सकता हूँ पी एच टेन थीटा, ये थर्टी डिग्री हो जाएगा, फोर एच, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, तो P will be equal to four by one by root two, root three sorry. तो ये हमारे पास फाइनल आंसर आ जाएगा four root three. Third option will be the correct answer. ठीक है, next thirty one, four bodies A B C D are projected with equal velocities having angles of projection fifteen degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree. The horizontal with the horizontal respective the body having the longest range. सबसे अधिक परास वाली वस्तु कौन सी है? तो हम जानते हैं बच्चों कि at forty five degree angle we get the maximum horizontal range because r will be proportional to sin two theta, और साइन की मैक्सिमम वैल्यू नाइन्टी पर मिलती है जब थीटा कितना हो फोर्टी फाइव डिग्री। तो फोर्टी फाइव डिग्री जो है हमारा सी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक है, Next, the velocity of a projectile at the point B, इस पॉइंट के ऊपर two I minus three J, तो इसकी वेलोसिटी ए पॉइंट पर क्या होगी? तो हम जानते हैं बच्चों कि जो ये हमारा प्रोजेक्टाइल है इसका जो हाफ पोर्शन है वो एग्जैक्टली मिरर इमेज होता है बाकी के हाफ पोर्शन की। यानी कि जो ये वाला पॉइंट है हमारे पास में, अगर हम इसकी बात करें तो क्योंकि इस डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ए एक्स कितना होता है ज़ीरो, तो इस डायरेक्शन के अंदर जितनी वेलोसिटी आप जैसा कि इसमें दे रखा है टू आई है, वैसे ही यहाँ पर भी जो वेलोसिटी होगी वो होगी टू आई। अब दूसरा पोर्शन होता है ये, तो जितनी स्पीड से ये यहाँ जाता है उतनी स्पीड से वापस टकराता है। तो जितनी वेलोसिटी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर, अ, हमने ली है ठीक उतनी ही स्पीड, मतलब हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन के अंदर जो स्पीड होगी वो तो चेंज नहीं होगी। और वर्टिकल डायरेक्शन में क्या होगा, वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर क्या होगा, वेलोसिटी की बस डायरेक्शन बदल जाएगी, बाकी मैग्नीट्यूड वही रहेगा। तो जो यहाँ पर हमारे पास में इसकी वेलोसिटी है थ्री माइनस थ्री जे, ये उतनी ही स्पीड रहेगी, बस वेलोसिटी का डायरेक्शन उल्टा हो जाएगा, ये नेगेटिव डायरेक्शन में तो ये हो जाएगा पॉजिटिव डायरेक्शन में। तो हमारे को क्या मिला, two I plus three J, two I plus three J, fourth option इसका ए पॉइंट पर वेलोसिटी हो जाएगी। Next question 33, a body is thrown horizontally with its velocity root 2 gh from the top of a tower of height h. It strikes the ground through a foot of the tower at a distance x from the tower. The value of x. तो हमें ये कहा जाता है कि एक h ऊंचाई की मीनार है, ठीक है, यहाँ से हमने एक बॉडी को प्रोजेक्ट किया with initial speed root two G H, ठीक है। तो हमको बताना है कि क्षैतिज धरातल पर मीनार के तल से x दूरी पर जाकर के ये गिर रही है। ओके, तो हमको बताना है इस x की वैल्यू क्या होगी। तो बच्चों हम जानते हैं इस डायरेक्शन में वेलोसिटी चेंज नहीं होती है। क्यों चेंज नहीं होती? क्योंकि एक्सेलरेशन नहीं होता। तो हम सिंपल लिख सकते हैं distance is equal to velocity, यानी u into time, यानी कितने टाइम में यहाँ से यहाँ पहुंची। तो u तो हमें कितना दे रखा है under root two G H, और यहाँ से यहाँ तक गिरने में जो इसको टाइम लगेगा वो होगा under root two H by G. G से ये जी कैंसिल, तो ये आ जाएगा टू एच, यानी थर्ड ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। Two projectiles A and B thrown with the speed in the ratio 1 ratio root 2 acquire the same maximum height. If A is thrown at an angle 45 degree with the horizontal, the angle of projection of B will be. तो दो प्रक्षेपों जिनमें A और B हैं उनको एक अनुपात रूट दो के अनुपात में चालों से फेंकने से समान अधिकतम ऊंचाइयां प्राप्त होती हैं। जैसे कि मैं दिया हुआ सेम मैक्सिमम हाइट एच वन बराबर एच टू। ए को अगर हम क्षैतिज से 45 डिग्री कोण पर फेंक रहे हैं तो बी का प्रक्षेपण कोण कितना होगा? तो मैं लिख देता हूं इसका formula U one sine square और इसको 45 डिग्री पर फेंका है, u square sine square theta upon two g, ये हो जाएगा u two square sine square theta divide by two g. जैसा कि हमें निकालना है इस थीटा का वैल्यू, ये टू जी से टू जी कैंसिल हो जाएगा, तो you one square या by divide by u two का होल स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, और साइन स्क्वायर 45 का मतलब वन बाई टू, स्क्वायर ऊपर चला जाएगा। U one by u two दे रखा है हमें वन बाई रूट टू, तो ये हो जाएगा वन बाई टू, और यहाँ पर आ जाएगा हमारे पास में, इस टू को भी नीचे ले आओ, साइन स्क्वायर थीटा, तो साइन थीटा कितना रह जाएगा वन बाई टू, और थीटा हमारे पास में आ जाएगा thirty degree. Theta comes out to be thirty degree, correct. चलें आगे। The maximum height attained by a projectile is increased by 5% keeping the angle of projection constant. What is the percentage increase in the horizontal range? तो हम जानते हैं बच्चों r tan theta ये किसके बराबर होता है फोर एच, क्योंकि एंगल हमने बदला नहीं है तो यानी r will be proportional to h। और हम इसमें एरर मेथड लगा सकते हैं। तो एरर मेथड हमें ये कहता है कि अगर आपकी जो एरर हो या परसेंटेज चेंज हो वो अगर 5% से कम हो तो हम कह सकते हैं कि delta R by R into hundred it will be equal to delta H by H into hundred. तो हमें दिया हुआ है कि जो मैक्सिमम हाइट है उसको 5% हमने इंक्रीज कर दिया है, यानी ये 5% है, तो हमारे पास जो रेंज आएगी बच्चों उसके अंदर जो इंक्रीज आएगा वो भी आएगा 5%। तो this will be the correct answer. ठीक है, चलें आगे। आइए बच्चों अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 हमें कह रहे हैं a particle moves in the xy plane under the action of a force <coughs> F such that the value of its linear momentum p at any time t is px is equal to 2 cos t and py is equal to 2 sin t. The angle theta between P and F at that time t will be. तो डियर स्टूडेंट्स आइए इसको सॉल्व करते हैं अपन। एक कण बल F के प्रभाव में एक्स वाई तल में गति कर रहा है, किसी समय टी पर रेखिक संवेग का मान पी एक्स और पी वाई दे रखा है, यानी एक्स दिशा और वाई दिशा के अंदर हमें संवेग का मान दे रखा है, तो हमें पी और एफ के बीच में कोण निकालना है। ठीक है, तो पी एक्स ये हमारे को दे रखा है टू कॉस टी, तो इसके लिए हम जानते हैं कि एक्स डायरेक्शन के अंदर फोर्स कितना आ जाएगा d by d t P x, यानी इसका डिफ्रेंशिएशन जब मैं करूंगा तो मेरे को मिलेगा minus two sine t. Same ऐसे ही अगर मैं पी वाई <coughs> निकालना चाहूँ, पी वाई हमें दे रखा है, एफ वाई निकालना चाहूँ टू साइन टी, तो एफ वाई हमें क्या मिलेगा, एफ वाई हमें मिलेगा d by d t P Y, और इसका अवकलन कितना मिलेगा टू कोस टी। ठीक है, तो इसको अगर मैं वेक्टर फॉर्म में लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा कि भाई पी वेक्टर कितना है, P x i cap plus P y j cap, two cos t i cap plus two sine t j cap. और एफ वेक्टर कितना है हमारे पास में, एफ वेक्टर हो जाएगा माइनस टू साइन टी, ये है आई कैप डायरेक्शन में, प्लस टू कोस टी, ये है जे कैप डायरेक्शन में। अब हमें इन दोनों के बीच का एंगल निकालना है। तो देखो बच्चों, अगर मैं इसका डॉट प्रोडक्ट करता हूँ यानी पी डॉट एफ, तो कितना मिलेगा हमें, पी डॉट एफ करूँगा तो कितना मिलेगा, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, माइनस चार कोस टी साइन टी, और ये आ जाएगा plus cos t sine t. तो माइनस चार cos t sine t plus चार कोस टी साइन टी से कैंसिल हो जाएगा और हमें ये वैल्यू मिलेगी जीरो। हमें ये वैल्यू कितनी मिलेगी, जीरो। ये कब होता है, जब पी और एफ एक दूसरे के क्या हो, ऑर्थोगोनल हो यानी परपेंडिकुलर हो। तो हमारे पास में 90 डिग्री इसका जो है करेक्ट सोल्यूशन बन जाएगा। ठीक है, चलें आगे। तो बच्चों आइए अब हम देखते हैं question number 37। Two masses A and B of ten K G and five K G, यानी ये वाला जो मास है हमारे पास में बी वाला वो है फाइव के जी का, फाइव जी, इधर लगेगी टेंशन, इधर भी लगेगी tension. Respectively are connected with a string passing over a frictionless pulley at a corner of a table as shown in the adjoining diagram. The coefficient of friction of A with the table is 0.2. ये जो हमें coefficient of friction दे रखा है ये दे रखा है 0.2. The minimum mass of C that, uh, may be added, that may be placed on A to prevent it from moving is equal to. ठीक है, तो ये C minimum कितना हो जिससे कि ये पूरा का पूरा सिस्टम मूव नहीं करे। तो देखिए जो टेंशन है ये कितनी हो जाएगी हमारे पास में 50, क्योंकि पूरा का पूरा सिस्टम मूव नहीं करेगा तो ये टेंशन इसको बैलेंस कर देगी। यहाँ पर अगर हम देखें तो मिनिमम मास रखने पर, मिनिमम मास रखने पर क्या होगा, ये टेंशन को बैलेंस करना चाहिए, और बैलेंस करने वाला फोर्स कौन सा है हमारे पास में, फ्रिक्शन फोर्स। और मिनिमम मास की जहाँ तक हम बात कर रहे हैं तो minimum mass is used for limiting friction, मतलब मिनिमम कितना से कितना मास रखे कि इसको हम रोक सके। तो ये मिनिमम से मिनिमम मास जो इसको स्टेशनरी रख सके उसके लिए जो फ्रिक्शन हमारे पास आएगा वो आएगा लिमिटिंग फ्रिक्शन। तो यहाँ से T should be equal to F L, ठीक है, तो T will be equal to mu S, A का जो मास है वो हमारे को दे रखा है टेन के जी, तो टेन प्लस और ये हमारे पास मास है एम। हमने मान लिया कि सी का मास मिनिमम हम कितना रख लें, एम, कि ये मूव करने से प्रिवेंट हो जाए। तो टी हमारे पास कितना दे रखा है, 50, ठीक है, क्योंकि ये फाइव जी दे रखा है हमारे पास फाइव के जी, ओके। तो ये किसके बराबर हो जाएगा, म्यू एस, म्यू एस कितना है हमारे पास में, म्यू एस हमारे पास में है पॉइंट टू और टेन प्लस एम, ठीक है। तो यहाँ से और यहाँ पर एक जी भी आएगा, म्यू एस एम जी, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। तो यहाँ से हम ये कह सकते हैं कि five will be equal to point two के इधर मल्टीप्लाई करूँगा तो कितना आएगा, two plus point two M, ये हो जाएगा तीन by point two will be equal to M, यानी थर्टी बाई टू, तो ये आ जाएगा पंद्रह के जी। तो इसको हमें पंद्रह के जी मास का रखना चाहिए सो that कि ये सिस्टम जो है वो मूव ना करे, ठीक है। चलें आगे। दे रखा है हमारे को for the arrangement shown in the figure the tension in the string to prevent it from sliding is. चित्रानुसार रस्सी के तनाव का मान क्या होगा यदि इसकी सहायता से ब्लॉक को खिसकने, खिसकने से रोका जा सके। तो देखिए, अ, हमारे पास में अगर मेरे को इस ब्लॉक को रोकना है तो ये टेंशन क्या काम करेगी? टेंशन ये करेगी कि जो भी इसका मूवमेंट हो रहा है एम जी साइन थीटा, उसको ये टेंशन बैलेंस करनी चाहिए अगर फ्रिक्शन ना हो तो। लेकिन क्योंकि फ्रिक्शन भी है इस वजह से पहले तो ये देखते हैं कि क्या ये ब्लॉक वास्तव में भी मूव कर रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर ये ब्लॉक मूव करेगा तो ये जो टेंशन फोर्स इसके बीच में आएगा वो इस ब्लॉक को क्या करेगा, रोकने का काम करेगा। तो पहले हम देखते हैं वास्तव में ये जो ब्लॉक है वो मूव कर भी रहा है कि नहीं। तो ब्लॉक मूव कर रहा है कि नहीं उसके लिए हम ये देखते हैं कि हमारे पास में ये जो एम जी साइन थीटा है इसकी वैल्यू कितनी है। <coughs> तो इसकी वैल्यू हमारे पास में आ जाएगी <coughs> एम जी इंटू यानी वन इंटू जी टेन और sine thirty seven, sine thirty seven हो जाएगा थ्री बाई फाइव, तो ये हमारे पास में आ जाएगा <coughs> सिक्स न्यूटन। यानी हम इस साइड में कितना फोर्स लगा रहे हैं, सिक्स न्यूटन, जिसकी वजह से ये ब्लॉक नीचे आना चाहिए था। लेकिन क्योंकि यहाँ पर फ्रिक्शन भी है तो फ्रिक्शन भी होने की वजह से हम ये कह सकते हैं कि लिमिटिंग फ्रिक्शन की वैल्यू क्या है। पहले हम ये देखना चाहते हैं ब्लॉक मूव भी कर रहा है कि नहीं, क्योंकि अगर मूव कर रहा है तब टेंशन पिक्चर में आएगी, अगर मूव ही नहीं कर रहा इसका मतलब है फ्रिक्शन ही इसको बैलेंस कर दे रहा है, अपनी जगह पर रखा हुआ है। तो F L will be equal to ये होता है mu M G cos thirty seven, mu M G cos thirty seven. तो देख सकते हैं हम पहले म्यू हमारे को दे रखा है, अ, पॉइंट एट, एम जी मतलब टेन और थर्टी सेवन का मतलब फोर बाई फाइव, तो ये आ गया टू, तो ये आ गया सिक्स पॉइंट फोर न्यूटन। हम जानते हैं अलोंग द इंक्लाइन प्लेन ये एम जी रहा होगा, एम जी कॉस थीटा और ये नॉर्मल रिएक्शन रही होगी। तो वो म्यू एस एन, एन मतलब एम जी कॉस थीटा, वो लगाया हमने यहाँ पर mu M G cos thirty seven, ठीक है। तो जो हमारा लिमिटिंग फ्रिक्शन है वो कितना है, 6.4, और हमारा जो अप्लाइड फोर्स है एम जी साइन थीटा क्या कर रहा है, इट इज अप्लाइड फोर्स जो इसके ऊपर लग रहा है वो है 6 न्यूटन। तो हमारा फ्रिक्शन ही इतना ज्यादा है, हम ये कह सकते हैं कि limiting friction is more than the applied force, जो कि इस बार कौन है, एम जी साइन थीटा। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारा जो लिमिटिंग फ्रिक्शन है वो वैसे ही बहुत ज्यादा है, तो वो बॉडी जो है वो फ्रिक्शन के कारण ही रुकी हुई है, वो बॉडी फ्रिक्शन के कारण ही रुकी हुई है, मूव नहीं कर पा रही। तो ये जो रस्सी है यहाँ पर सिर्फ एक तरीके से आप यूँ कह लो कि, अ, सिर्फ हमने, अ, यहाँ पर लगा रखी है, इसके अंदर कोई पुलिंग फोर्स नहीं आ रहा है। रस्सी के अंदर टेंशन तब तक नहीं आएगी जब तक उसको कोई पुल नहीं करे। तो क्योंकि ये ब्लॉक ऑलरेडी फ्रिक्शन के कारण रुका हुआ है, इस वजह से कोई भी ऐसा फोर्स नहीं है जो रस्सी को पुल कर रहा हो, स्ट्रिंग को पुल कर रहा हो, और पुल नहीं कर रहा है तो इसका मतलब है इस रस्सी में टेंशन, ये टेंशन कितनी होगी, जीरो होगी, क्योंकि फ्रिक्शन ने ही इसको रोक रखा है, फ्रिक्शन ने रोक रखा है, इसका मतलब tension force will be zero. We need not to apply any tension on this string. ठीक है, आगे चलें। A uniform rope of length L is pulled by a constant force F. What is the tension in the rope at a distance x from the end where the force is applied? एक L लंबाई की समरूप रस्सी को एक स्थिर बल F द्वारा खींचा जा रहा है, तो वह सिरा जिस सिरे पर बल कार्यरत है से x दूरी पर तनाव कितना होगा। <coughs> तो हमारे पास में हम दे भी रखा है हमारे को रस्सी का द्रव्यमान, आप m मान लीजिए, एक यूनिफॉर्म रोप है, ठीक है। मान लो हम यहाँ पर फोर्स लगा रहे हैं, हम यहाँ पर फोर्स लगा रहे हैं, ठीक है, एल लेंथ की ये हमारे पास में स्ट्रिंग है और एम इसका हम मास मान लेते हैं जैसा कि हमें दिया हुआ है। तो एक्सेलरेशन बच्चों इसमें कितना आएगा, एफ बाई एम। हमें ये बताना है the tension in the rope at a distance x from the end where the force is applied. तो मान लो मुझे यहाँ पर टेंशन निकालनी है जो कि यहाँ से एक्स डिस्टेंस पर है। तो देखिए ये वाला जो हिस्सा है हमारा, उसको ये फोर्स इधर की साइड खींचने की ट्राई करेगा तो टेंशन लगेगी हमारे पास इस साइड में। तो अगर मैं इस वाले हिस्से की बात करूं, क्योंकि एक यूनिफॉर्म रोप है इसलिए इसका मास पर यूनिट लेंथ क्या होगा, कांस्टेंट। तो इतने हिस्से का मास कितना होगा, मास पर यूनिट लेंथ, और ये तो हो गया पूरी की पूरी रस्सी के लिए, तो इतने हिस्से का मास कितना होगा, M by L into X. तो ये वाला जो हमारे पास टेंशन है, अगर मैं इस साइड में अप्लाई कर रहा हूँ, इस वाले हिस्से के ऊपर क्या कर रहा हूँ, इस साइड में टेंशन अप्लाई करूंगा, ये जितने भी पार्टिकल है उस पर टेंशन इस तरफ लगेगी।
तो अगर इस वाले हिस्से का अगर मैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो कैसे बनेगा? इस पर इस डायरेक्शन में लग रहा है एफ, इस वाले पार्ट का बना रहे हैं, यहां पर टेंशन है टी और ये बॉडी मूव कर रही है एक्सेलरेशन से इधर, तो मैं लिख सकता हूं F minus T will be equal to mass, mass कितना निकाला हमने इसका, M by L into X, ठीक है, और into acceleration M A, A कितना निकाला हमने, ए तो पूरी रस्सी का कितना है, पूरे सिस्टम का एफ बाई एम, तो ये कैंसिल हो जाएगा। तो यहां से T will be equal to F minus X F by L, तो T will be equal to F, common ले लेते हैं, one minus X by L, यानी F L minus X divide by L. तो ये हमारे पास इस हिस्से में टेंशन आ जाएगी जो कि हमें फोर्थ ऑप्शन में दे रखी है, F L minus X by L. तो फोर्थ ऑप्शन जो है वो हमारा एक करेक्ट आंसर बन जाएगा। ठीक है, चलें आगे। In the figure at the free end of a force F is applied to keep the suspended mass of 18 kg at rest, the value of F will be. चित्र में रस्सी के मुख्य सिरे पर F बल लगाया गया है ताकि 18 किलोग्राम का द्रव्यमान विरामावस्था में रहे, तो F का मान क्या होगा? तो ये 18 किलोग्राम का जो द्रव्यमान है बच्चों, ये विरामावस्था में रहेगा, तो हम इसके ऊपर F लगा रहे हैं तो इसमें जो टेंशन फोर्स आएगा that is equal to F। तो इस पूरे के अंदर अगर F force आ रहा है या यूं कह दें कि टेंशन फोर्स आ रहा है, तो यहाँ पर टेंशन कितनी आएगी, T और T, तो इस हिस्से में जो टेंशन आएगी वो आएगी 2T। अब ये 2T क्या कर रही है, इस 118G वाले मास को क्या कर रही है, बैलेंस कर रही है, क्योंकि सारा सिस्टम क्या है, रेस्ट पर है। तो 2T will be equal to 18G, तो T will be equal to 9G। 9G का मतलब हो गया 90 न्यूटन। तो इसका मतलब है टेंशन कहो या जैसा हमने कहा कि ये फोर्स और टेंशन तो एक ही बात है, क्योंकि जितना फोर्स लगाएंगे उतनी टेंशन इसमें आएगी। तो 90 न्यूटन जो है वो हमें इसके ऊपर क्या लगाना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा, so that the system will be in equilibrium. Okay, चलें आगे। Next is the masses of 10 kg and 20 kg respectively are connected by a massless spring as shown in the figure. A force of 200 Newton act on a 20 kg mass. At the instant shown, the 10 kg mass has acceleration 12 meter per second square. What is the acceleration of 20 kg mass? <coughs> तो जैसा कि मैं बताया हुआ है, चित्र के अनुसार दो मासेज हैं हमारे पास में, दो द्रव्यमान हैं 10 केजी और 20 किलोग्राम के दिखाए हुए हैं हमें चित्र में। 20 किलोग्राम द्रव्यमान पर 200 न्यूटन बल लगा हुआ है। एट द इंस्टेंट शोन, इस क्षण पर 10 किलोग्राम द्रव्यमान का जो त्वरण है वो है 12 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो इसको मान लेते हैं हम कि ए वन जो है वो है 12 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। तो 20 केजी वाले द्रव्यमान यानी ए टू का त्वरण कितना होगा इस क्षण पर। <coughs> तो बच्चों सबसे पहले अगर हम इस पूरे को एक सिस्टम मान लें तो हमारे पास में हम ये कह सकते हैं <clears throat> कि इनके अगर हम फ्री बॉडी डायग्राम बनाएं इस पूरे सिस्टम के लिए तो एक काम करते हैं हम कि इन दोनों के अलग अलग फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं। जैसे इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे बच्चों तो 200 न्यूटन लगेगा इधर, और इधर आ रही होगी एक टेंशन, उतनी टेंशन आ रही होगी इधर जो स्प्रिंग फोर्स को के बराबर होगी। तो इधर आ जाएगा हमारे पास टी, और ये A2 से मूव कर रहा है जो हमें निकालना है। तो मैं लिख सकता हूँ 200 minus T will be equal to 20 into A two. ऐसे ही अगर मैं इसकी बात करूँ तो इस पर केवल एक ही फोर्स लग रहा है टी, जो इसको 10 केजी वाले मास को क्या कर रहा है, एक्सेलरेशन A1 provide कर रहा है, यानी T will be equal to 120। इसको हम यहाँ रख देते हैं बच्चों, तो 200 minus 120 will be equal to 20 A two. तो A2 हमारे पास कितना आ जाएगा, 80 by 20, 4 metre पर सेकेंड स्क्वायर। ठीक है, तो हमारा सेकंड ऑप्शन जो है वो इसके अंदर करेक्ट सॉल्यूशन बन जाएगा। ठीक है, चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। A mass of weight W, a man of uh, weight W is standing on a lift which is moving upward with an acceleration A. The apparent weight of the man is. तो हमारे पास में एक मैन है, वो सपोज एक लिफ्ट के अंदर खड़ा हुआ है। ठीक है, इसका वेट है W, यानी हम कह सकते हैं कि W जो है अगर इसका मास m मान लो तो mg के बराबर है। अब ये लिफ्ट जो है जैसे कि मैं दिया हुआ है मूविंग अपवर्ड, अगर ये लिफ्ट ए एक्सेलरेशन से अपवर्ड जा रही है तो इसके ऊपर एक स्यूडो फोर्स लगेगा लिफ्ट के रेफरेंस फ्रेम में, साथ में इसका एक वेट जो है वो तो नीचे वर्क कर ही रहा है, और नॉर्मल रिएक्शन लगेगी बच्चों ऊपर। तो हमें एपेरेंट वेट बताना है। एपेरेंट वेट का मतलब होता है ये नॉर्मल रिएक्शन जो ये एक्सपीरियंस कर रहा है। तो N will be equal to बच्चों M A plus M G, M G मतलब W, N will be equal to M, और क्योंकि M वाला कोई टर्म हमारे पास यहाँ है नहीं तो हम एक काम करते हैं, इस M की जगह हम रख देते हैं W by जी। तो N will be equal to W अगर मैं कॉमन लेता हूँ तो 1 प्लस ए बाई जी। ठीक है, तो ये हमारा जो ऑप्शन है वो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट सॉल्यूशन हो जाएगा। ठीक है, चलें आगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास दिया हुआ है question number 43, a lift of mass 100 kg starts moving from rest in the upward direction. Figure shows the variation <coughs> if speed of lift is T1, T2, T3 stand for tension in the rope from 0 to 2 second, 2 to 6 second and 6 to 7 second, जैसा कि हमें डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है रिस्पेक्टिवली। Then तो एक लिफ्ट है जिसका द्रव्यमान जो है वो है 100 केजी, स्थिर अवस्था से ऊपर की दिशा में गति कर रही है। चित्रानुसार इसके वेग में परिवर्तन होता है। लिफ्ट से जुड़ी रस्सी में तनाव T1, T2, T3 है जो कि 0 से 2 सेकंड, 2 से 6 सेकंड और 6 से 7 सेकंड तक रहता है। तो तनावों का अनुपात हमसे पूछा है, ठीक है। हमें एक उसके लिए एक वीटी ग्राफ भी दे रखा है। तो देखिए बच्चों, अगर मान लीजिए हमारे पास कोई लिफ्ट है और वो ऊपर की दिशा के अंदर गतिमान है, अगर वो ऊपर की दिशा में गतिमान है तो इसके अंदर जो भी टेंशन होगी इस लिफ्ट के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में हम ये कह सकते हैं कि आ, हम ये कह सकते हैं कि इसके ऊपर नीचे की तरफ अगर ये लिफ्ट ऊपर की तरफ मूव कर रही है और सपोज ए एक्सेलरेशन से मूव कर रही है तो नीचे लिफ्ट के रेफरेंस फ्रेम में हम ये कह सकते हैं इसके ऊपर एक सूडो फोर्स लगेगा एम ए, साथ में weight of the lift is M G. तो जो टेंशन फोर्स होगा बच्चों कुल मिलाकर के वो हमारे पास में होगा, मैं इस टेंशन फोर्स को बैलेंस करेंगे तो T is equal to M A plus M G आ जाएगा, यानी ये हमारी मेन इक्वेशन है M A plus M G, या इसको हम लिख सकते हैं T will be equal to M G plus A. अब हमें तीन सिचुएशन दी हैं जिसके लिए टी वन, टी टू और टी थ्री की वैल्यू हमने कैलकुलेट की है। तो टी वन तब है जब ये जीरो से दो सेकंड पर है, जैसे दिया, दिया भी हुआ है जीरो से दो सेकंड तक टी वन है, दो से छः सेकंड तक टी टू और छः से सात सेकंड तक टी थ्री। तो इसके लिए हम हमें एक वीटी ग्राफ दे रखा है, हम जानते हैं the slope of VT graph is a acceleration. तो इसकी जो स्लोप होगी बच्चों जीरो से दो सेकंड के लिए जब हम टी वन को कैलकुलेट करना चाहेंगे तो एक्सेलरेशन अगर मैं ए वन मान लूँ <coughs> वो इसकी स्लोप के बराबर होगा। स्लोप कितनी होगी, परपेंडिकुलर बाई बेस, ये हो गया चार और ये दो यानी दो, और ये एक स्ट्रेट लाइन है तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन मिलेगा, पॉजिटिव एक्सेलरेशन मिलेगा because this angle is an obtuse acute angle. तो इसका मतलब है तो हमारा जो टी वन होगा वो कितना होगा, इसमें अगर मैं ए की जगह दो रख दूं तो जी को दस लिख देते हैं तो एम टेन प्लस टू ये आ जाएगा बारह एम। ऐसे ही अगर हम यहाँ की बात करें तो इसकी स्लोप जीरो है, यानी इस पॉइंट के लिए ए टू की अगर मैं बात करूं तो ए टू कितना हो जाएगा हमारे पास में, ये हो जाएगा जीरो। अगर ए टू जीरो हो जाएगा तो टी टू कितना हो जाएगा, सिंपल एम जी। तो टी टू हमारे पास में आ जाएगा बच्चों एम जी, यानी जी मतलब टेन, टेन एम। अब आते हैं ए थ्री पर। यहाँ पर अगर हम देखें तो इसकी जो स्लोप है वो क्या होगी, <coughs> नेगेटिव, <coughs> क्योंकि ऑब्ट्यूज एंगल है, नेगेटिव स्लोप होगी। तो नेगेटिव स्लोप कितनी होगी, फोर, ये परपेंडिकुलर, बेस इज वन। तो यहाँ पर अब की बार हमें एक्सेलरेशन जो मिलेगा ए थ्री वो कितना मिलेगा, minus four, four divide by one. और क्योंकि ऑब्ट्यूज एंगल बन रहा है तो मैं नेगेटिव लूंगा, कांस्टेंट है क्योंकि स्ट्रेट लाइन है। तो अगर मैं यहाँ पर फोर रखता हूँ तो कितना मिलेगा हमें, t is equal to या T three is equal to M G minus four, यानी टेन माइनस फोर, यानी टी थ्री हमें मिलेगा बच्चों सिक्स एम। अब इन तीनों का रेशो लेना है हमें, T one ratio T two ratio T three, समानुपात, इसको हम लिखेंगे बारह M, ten M, six M. इसको एम से एम सारे कैंसिल हो जाएंगे तो ये हमारे पास बचेगा सिक्स फाइव और थ्री, यानी सिक्स फाइव थ्री के रेशो में हमारे को ये टेंशन्स मिल जाएंगी बच्चों, ठीक है ना। तो आंसर हमारा कौन सा हो जाएगा, सेकंड। चलें आगे, next question is, next question जो हमारा है, the elevator shown in the figure is descending with an acceleration of two metre per second square. The mass of the block A is point five K G. The force exerted by the block A on the block B. A जो है वो ब्लॉक बी पर कितना फोर्स लगा रहा है, तो A ब्लॉक बी के ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा होगा और ब्लॉक बी ए के ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा होगा, दोनों आपस में बराबर होंगी। अगर मैं ए बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं, क्योंकि इसका हमें मास दे रखा है, तो ए बॉडी का फ्री बॉडी डायग्राम कैसे बनेगा कि इसका मास वेट के फॉर्म में इस तरीके से लगता हुआ दिखाई देगा और बी इसके ऊपर नॉर्मल रिएक्शन लगा रहा है ऊपर और ये एक्सेलरेट हो रहा है नीचे। तो मैं न्यूटन इक्वेशन यूज करूं तो मैं बना सकता हूं पॉइंट फाइव जी, ये न्यूटन का सेकेंड लॉ हम यूज कर रहे हैं, minus N is equal to point five A, A is two, point five G मतलब five minus N is equal to one. N हमारे पास कितना आ जाएगा बच्चों, एन हमारे पास में आ जाएगा फोर न्यूटन। तो ये सेकंड ऑप्शन जो है बच्चों इसका करेक्ट सोल्यूशन बन जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज बच्चों forty five, a plate A of mass M is placed on a horizontal frictionless surface and a body B of mass M, small m, is placed on this plate.
The coefficient of friction between A and B is mu. If the force 3 mu mg is applied on the body of mass m along the horizontal, the acceleration of the plate will be. एक बार हिंदी में भी देखते हैं बच्चों। एक m द्रव्यमान की प्लेट है A, तो मैं एक क्षैतिज रहित घर्षण, एक घर्षण रहित तल पर रखी है, तो ये तल है मान लीजिए हमारा, ठीक है, क्षैतिज घर्षण रहित तल। इसके ऊपर एक m द्रव्यमान की, कैपिटल M द्रव्यमान की एक प्लेट रखी हुई है, m द्रव्यमान है इसका, इसको हम बोल रहे हैं ए प्लेट है हमारी ये। अब हमें कहा हुआ है इसके ऊपर एक स्मॉल एम द्रव्यमान की वस्तु बी रखी है, इसके ऊपर हमने एक वस्तु रख दी बच्चों, ठीक है, ये है हमारे पास बी, और इसका जो द्रव्यमान है वो हमें दे रखा है एम। वस्तु बी तथा प्लेट ए के मध्य जो घर्षण गुणांक है वो है म्यू। तो ए और बी के बीच में जो हमारे पास कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन जो हमें दे रखा है that is mu. फिर हमें कहा है यदि वस्तु बी पर <clears throat> इस वाली वस्तु पर अगर मान लीजिए हम एक फोर्स लगाते हैं थ्री म्यू एम जी का, ठीक है, क्षैतिज दिशा के अंदर, तो प्लेट ए का त्वरण कितना होगा, तो हमें इस ए का एक्सेलरेशन बताना है। तो बच्चों इस नीचे तो हमारे पास जैसे कि हमें दिया हुआ है घर्षण यानी फ्रिक्शन जो है वो जीरो है, क्योंकि फ्रिक्शनलेस सरफेस है। अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि क्या ये दोनों प्लेट एक साथ, ये प्लेट और ये बॉडी जो है ए और बी बॉडी, क्या एक साथ मूव करेंगी, अलग अलग मूव करेंगे। तो उसके लिए मैं चेक करूंगा, क्या चेक करूंगा कि फोर्स अप्लाइड हमारे पास ये है और इन दोनों के बीच में जो लिमिटिंग फ्रिक्शन है वो कितना है। तो इसका जो वेट है वो नीचे लगेगा mg और नॉर्मल रिएक्शन लगेगी ऊपर n। तो लिमिटिंग फ्रिक्शन होता है म्यू एस इंटू एन, यानी जब मैं इसको इधर की साइड के अंदर थ्री म्यू एम जी इसके ऊपर फोर्स लगाऊंगा तो इधर की साइड में एक लिमिटिंग फ्रिक्शन आएगा that is mu M G, mu into N होता है, एन इज एम जी। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारा अप्लाइड फोर्स है वो इस वाली फोर्स से ज्यादा है, म्यू एम जी से ज्यादा है। अगर हमारा अप्लाइड फोर्स इस म्यू एम जी से ज्यादा है, अगर हमारा अप्लाइड फोर्स इस म्यू एम जी से ज्यादा है, इसका मतलब this body will certainly move, और ये वाली जो बॉडी है वो भी मूव करेगी, और दोनों एक साथ मूव नहीं करेगी क्योंकि ये इसके रिस्पेक्ट में रेस्ट पर नहीं रहेगी। अगर ये वाली जो बॉडी थी हमारे पास में, इसका जो फ्रिक्शन, इसका जो हमारे पास फोर्स होता है इस लिमिटिंग फ्रिक्शन से छोटा होता, तो ये दोनों बॉडीज एक साथ मूव करती। लेकिन यहां पर क्या है कि हमारा जो एफ अप्लाइड है वो एफ एल से ज्यादा है, तो both the bodies will move with different accelerations. तो क्या होगा, इसके ऊपर म्यू एम जी लग रहा है, इसको मैं एफ के बोल देता हूं, तो इसके ऊपर भी हमारे पास में एक एफ के लगेगा, क्योंकि जो काइनेटिक फ्रिक्शन होता है वो दोनों बॉडीज पर लगता है ऑपोजिट डायरेक्शन के अंदर। तो इसके ऊपर भी म्यू एम जी लगेगा और इसके ऊपर भी म्यू एम जी लगेगा। हमें इसका एक्सेलरेशन बताना है। ये नीचे जो प्लेट है जैसा कि हमें दिया हुआ है, the plate A accelerated will be, तो इस पर लगने वाला जो फोर्स है वो केवल है एफ के।
तो एफ के जो है वो इस एम मास की प्लेट को क्या करेगा, एक्सेलरेशन प्रोवाइड करेगा। ये हम बात कर रहे हैं इस नीचे वाली प्लेट की, ठीक है ना, इस पर केवल एक ही फोर्स लग रहा है एफ के, तो ये इसको एक्सेलरेट करेगा। तो F K will be equal to, F K कितना हो जाएगा, म्यू एम जी के बराबर। तो A will be equal to mu small M G divide by M. तो बच्चों ये प्लेट का क्या हो जाएगा, एक्सेलरेशन हो जाएगा mu M G by M. तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, करेक्ट। चलें आगे, चलिए आगे बढ़ते हैं। <coughs> Tension in uniform rod at a distance 10 centimetre from end A is, तो हमारे पास में एक यूनिफॉर्म रॉड दे रखी है हमारे को, ठीक है ना, समरूप छड़ के सिरे ए से 10 सेंटीमीटर दूरी पर तनाव क्या होगा। तो हमारे पास में ये एक एंड है और ये एक एंड है बी, 10 सेंटीमीटर डिस्टेंस पर हमें तनाव बताना है। तो पहले तो बच्चों हम ये देखते हैं कि इसकी इसका एक्सेलरेशन कहाँ होगा। तो हम देख सकते हैं ये वाली जो हमारे पास रस्सी है, ये वाली जो हमारे पास स्ट्रिंग है, इसमें जो टेंशन आएगी वो आएगी 32 न्यूटन, और इस वाली जो स्ट्रिंग है उसके अंदर टेंशन कितनी आएगी, 20 न्यूटन। और ये बॉडी एक्सेलरेट होगी, ऑब्वियसली ये वाला फोर्स ज़्यादा है तो इस डायरेक्शन में एम हम इस छड़ का द्रव्यमान मान लेते हैं, रॉड का मास मान लेते हैं। तो हम कह सकते हैं कि ये रॉड का एक्सेलरेशन कितना होगा, नेट फोर्स कितना हो जाएगा, 32 minus twenty, 32 minus twenty divide by M, तो ये कितना आ जाएगा, 12 बाई एम, ठीक है, 12 बाई एम हो जाएगा। अब हमें बताना है यहाँ से 10 सेंटीमीटर पे यहाँ पर टेंशन कितनी होगी। तो मैं क्या करता हूँ, इस वाले पार्ट को कंसीडर करता हूँ। अगर मैं इस वाले पार्ट को कंसीडर करता हूँ तो क्या होगा, इस वाले पार्ट को भी कंसीडर कर सकता था, इस वाले पार्ट को कंसीडर करता हूँ तो क्या होगा, इसके ऊपर टेंशन फोर्स लगेगा इस डायरेक्शन में और 20 न्यूटन लग रहा है इस डायरेक्शन में। तो ये वाला जो पार्ट हमने कंसीडर किया है, अगर मैं इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो टेंशन लगेगी इस डायरेक्शन में, 20 न्यूटन लगेगा इस डायरेक्शन में, और ये एक्सेलरेट हो रही है इस डायरेक्शन में। तो T minus twenty will be equal to, अब इस छोटे से पार्ट का मास कितना है, छोटे से पार्ट का मास कितना है, तो हम देख सकते हैं बच्चों कि ये जो रॉड है ये एक यूनिफॉर्म रॉड है और इसकी जो लेंथ है वो वन रेशो टू के अंदर डिवाइडेड है। इसकी जो लेंथ है वो वन रेशो टू में डिवाइडेड है। तो ये वाला जो हिस्सा होगा वो कितना हुआ पार्ट होगा, ये वाला पार्ट होगा one by third of mass M, क्योंकि यूनिफॉर्म रॉड है, टोटल का मास एम है, ये वन थर्ड हिस्सा होगा इसका, ये वाला हिस्सा वन थर्ड होगा, तो वन थर्ड यानी एम बाई थ्री मास होगा। तो मैं लिख दूंगा M by three into A, A कितना है वहां पर ट्वेल्व बाई एम, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे तो T comes out to be twenty plus four that is twenty four newton. तो ट्वेंटी फोर न्यूटन यानी थर्ड ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट सोल्यूशन बन जाएगा। ठीक है, चलें आगे।
47, in the given arrangement n number of equal masses are connected by the string of negligible masses. <coughs> तो हमें दे रखा है कि जो स्ट्रिंग है हमारी, जैसा कि हमें दे रखा है कि वो n number of equal masses, ये जो मासेस हैं वो कितने हैं टोटल n और इक्वल है, सभी का जो मास है वो m है, जैसा कि हम डायग्राम में देख सकते हैं। और इनसे जो स्ट्रिंग बंधी हुई है they are of negligible masses, इनसे जो ये स्ट्रिंग बनी हुई है इनके जो मासेस हैं वो नेग्लिजिबल है। The tension in the string connected to the nth mass, ये जो nवा मास है हमारा ये वाला, हमें बताना है इसमें टेंशन कितनी होगी। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं इस पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन क्या होगा। तो इस पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना होगा बच्चों, इसके अंदर ये सारे फोर्सेस जो है वो तो बैलेंस्ड है, केवल ये एक अनबैलेंस्ड फोर्स है, तो net unbalanced force will be M G, नीचे जो लग रहा है, डिवाइड बाई टोटल मास। तो ये एन मास है, पर each mass is having M mass plus M, तो ये बच्चों हो गया इसका एक्सेलरेशन। अब हमसे पूछ रहे हैं ये जो एनथ मास है इसमें टेंशन कितनी होगी। तो अगर एनथ मास की बात करूं तो यहाँ पर की जो स्ट्रिंग होगी उसमें जो भी टेंशन आ रही होगी, सपोज टी एन टेंशन, उसका काम क्या होगा? उसका काम होगा इस वाले मास को, केवल इस वाले मास को क्या करना, एक्सेलरेशन प्रोवाइड करना। यानी जो टी एन होगा हमारा एनथ, जो, जो हमारे पास में डोरी है, स्ट्रिंग है, उसका जो टेंशन होगा वो कितना होगा, केवल इस वाले मास को टेंशन या कह सकते हैं कि एक्सेलरेशन प्रोवाइड करना। ये पूरा सिस्टम इस एक्सेलरेशन से चल रहा है, पूरा सिस्टम इस डायरेक्शन में चल रहा है ए एक्सेलरेशन से। तो इस टी एन का काम होगा एम इंटू ए प्रोवाइड करना। तो T N will be equal to M, और ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, M G divide by N M plus M. तो ये हमारे पास में <clears throat> फर्स्ट जो ऑप्शन है उसके अंदर हमें मिल जाएगी टेंशन ऑन एनथ मास। ठीक है, चलें आगे। Next question is a block is dragged <coughs> on a smooth plane with the help of a rope which moves with the velocity v as shown in the figure. The horizontal velocity of the block is. चिकने तल पर एक ब्लॉक को रस्सी की सहायता से खींचा जा रहा है, रस्सी चित्रानुसार v वेग से गतिशील है। ब्लॉक का क्षैतिज वेग कितना होगा ये हमसे पूछा है। तो बच्चों हम जानते हैं कि अगर ये ब्लॉक यहाँ से v डैश स्पीड से चल रहा होगा तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, 90 माइनस थीटा।
अब हम जानते हैं कंस्ट्रेंट मोशन जो होता है दो बॉडीज के बीच में, अगर दो पॉइंट्स के बीच में अगर जो सेपरेशन है वो कांस्टेंट रहे तो इन दोनों को मिलाने वाली जो लाइन है उसके अलोंग जो वेलोसिटी होती है वो हमेशा क्या होती है, सेम। ये कंस्ट्रेंट मोशन हमें कहता है। तो इन दोनों को मिलाने वाली जो लाइन है वो ये है, इन दोनों को मिलाने वाली लाइन ये है, यानी इसका इस डायरेक्शन में कंपोनेंट इस वेलोसिटी के बराबर होना चाहिए। तो इसका इस डायरेक्शन में कंपोनेंट कितना होगा, v dash cos 90 minus theta, यानी हम कह सकते हैं v dash sine theta. ठीक है, कंस्ट्रेंट मोशन हमें क्या कहता है कि अगर दो पॉइंट्स के बीच का सेपरेशन सेम रहे तो उन दोनों को मिलाने वाली लाइन के अलोंग जो वेलोसिटी होती है वो दोनों पॉइंट्स की बराबर होती है, या यूँ कह सकते हैं उनकी रिलेटिव वेलोसिटी कितनी होती है, जीरो होती है। तो इसका मतलब है हमारे पास में ये जो v है वो किसके बराबर होगा, v डैश साइन थीटा के। तो अगर ये v डैश से मूव कर रहा है तो v dash will be equal to v by sine theta. So v by sine theta will be the correct answer. ठीक है, चलें आगे। 49, a monkey is descending from the branch of a tree with a constant acceleration. एक बंदर नियत त्वरण से पेड़ की शाखा से नीचे उतर रहा है। यदि शाखा की सहन करने की क्षमता बंदर के भार की 75% है तो बंदर का न्यूनतम कितने त्वरण से नीचे आ सकता है कि शाखा ना टूटे। तो जैसे हमें देख the breaking strength of the branch is 75% of the weight of the <coughs> monkey. तो मिनिमम एक्सेलरेशन क्या हो कि वो नीचे उतर सके। तो ये मान लीजिए हमारे पास में कोई ब्रांच है, ठीक है, और इसके ऊपर मान लीजिए हमारे पास में कोई इस तरीके से मंकी है जो नीचे उतर रहा है। तो जैसा कि हमें दिया हुआ है कि monkey descending from the branch of the tree with constant acceleration, मान लो ये ए एक्सेलरेशन से नीचे उतर रहा है, यही हमें निकालना है, ठीक है। तो जब ये नीचे उतर रहा है तो इसके ऊपर जो टेंशन लगेगी वो लगेगी ऊपर, mg लगेगा नीचे। इसके हाथों पर जो टेंशन लगेगी वो कहाँ लगेगी, ऊपर की तरफ लगेगी। तो अगर मंकी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाया जाए बच्चों तो T will be in upward side, mg will be in downward side, और ये एक्सेलरेशन नीचे उतर रहा है। अब अब आती है बात, ये ब्रेकिंग स्ट्रेंथ क्या है। ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है बच्चों ये टेंशन जो ये ब्रांच सहन कर रही है, यानी हमसे ये कहा गया है कि ये जो टेंशन है ये इसके वेट के 75%, मैक्सिमम 75% को सहन कर सकती है। ये जो टेंशन है, यानी अगर 75% से ऊपर अगर आपने इसके ऊपर वजन डाला तो ये टूट जाएगी। इसका मतलब है ये जो टेंशन है ये कितनी है, 75%, मतलब 0.75 of weight of the monkey. Weight कितना है, mg।
ये इसकी ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है, मतलब इसके ऊपर मैक्सिमम कितना टेंशन या कितना टेंशन डाल सकते हो, पॉइंट सेवन फाइव यानी seventy five percent of the weight of the monkey. ये इसकी ब्रेकिंग स्ट्रेंथ है। इसके बाद अगर वेट डाला तो फिर ये टूट जाएगी। तो इसको मैं कह सकता हूँ M G minus point seven five M G, ये किसके बराबर होगा, एम ए। तो ये हमारे पास हो जाएगा point two five M G will be equal to M A, ये दोनों कैंसिल, ए कितना हो जाएगा पॉइंट टू फाइव या जी बाई फोर। तो जी बाई फोर हमारे पास में करेक्ट सॉल्यूशन आ जाएगा इस क्वेश्चन का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question is question number fifty. A stone is dropped from a height h. If it hits the ground with a certain momentum p, if the same stone is dropped from a height hundred percent more than the previous height, the momentum when it hits the ground will change by. तो ये फिफ्टी क्वेश्चन जो है हमारे पास में, एक स्टोन है वो h height से हम गिरा रहे हैं और वो ग्राउंड पर p momentum से गिरता है। तो मान लीजिए ये हमारा ग्राउंड है और एक स्टोन को हम h height से नीचे गिरा रहे हैं। तो बच्चों जब ये गिरेगा तो इस पॉइंट के ऊपर जस्ट बिफोर द स्ट्राइक इसकी वेलोसिटी होगी under root two G H. तो ये जो पी मोमेंटम की हम बात कर रहे हैं वो कितना होगा हमारे पास, under root two G H, ये तो होगी इसकी वेलोसिटी इंटू मास, मान लेते हैं हम इसका एम है। अब हम कह रहे हैं if the same stone is dropped from a height hundred percent more than the previous height, पहले की सौ प्रतिशत अधिक ऊंचाई से गिराया जाए। सौ प्रतिशत का मतलब क्या हो गया, पहले अगर एच थी तो एच का सौ प्रतिशत फिर एच हो जाएगा, यानी अब हम इसको गिरा रहे हैं बच्चों टोटल टू एच हाइट से, पहले की सौ प्रतिशत हाइट से, तो टू एच हाइट से गिरा रहे हैं। तो अब हमारा जो मोमेंटम है वो कितना हो जाएगा, under root two G into two H. अब हमारी हाइट हो गई टू एच, मास वही है एम। तो हमें बताना है कि हमारा जो मोमेंटम है वो कितना चेंज हो जाएगा और प्रतिशत में आंसर हमारे को देना है, यानी प्रतिशत परिवर्तन हमें बताना है। तो प्रतिशत परिवर्तन कितना होगा बच्चों, P final minus P initial, ये हमारा इनिशियल मोमेंटम है, divide by P initial into hundred. P final कितना होगा हमारे पास, m into under root two G two H minus m into under root two G H divide by m into under root two G H into सौ। तो m सारे कैंसिल हो जाएंगे, टू जी सारे कैंसिल हो जाएंगे, h भी सारे कैंसिल हो जाएंगे, हमारे पास बचेगा और रूट टू माइनस वन और इंटू हंड्रेड। रूट टू का मतलब होता है बच्चों वन पॉइंट फोर वन one point four one minus one into hundred, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, 41%। <coughs> कितना आ जाएगा, 41%। ठीक है, चलें आगे। तो 41% फर्स्ट ऑप्शन हमारा करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। तो हमें दे रखा है three blocks with mass m, 2m and 3m are connected by the string as shown in the figure. After an upward force F is applied on the block M, the mass is moved upward with a constant speed v. What is the net force on the block of mass 2m? तो बच्चों जैसा कि हमें दे रखा है कि ये कांस्टेंट स्पीड से मूव कर रहा है, so there is no acceleration anywhere. इन तीनों ब्लॉक्स पर एक्सेलरेशन नहीं है। अगर इन तीनों ब्लॉक्स पर एक्सेलरेशन नहीं है तो इसके ऊपर अगर मैं नेट फोर्स की बात करूं तो वो नेट फोर्स कितना आ जाएगा? तो हम जानते हैं कि जो भी इसके ऊपर नेट फोर्स लग रहा होगा, चाहे किसी के भी कारण लग रहा हो, जो भी इसके ऊपर एफ नेट लग रहा होगा इन दोनों टेंशन्स के कारण, इसके वेट के कारण, वो किसके, वो क्या कर रहा होगा, इसको टू एम वाले मास को एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर रहा होगा। टू एम वाले मास को क्या प्रोवाइड कर रहा होगा, एक्सेलरेशन प्रोवाइड कर रहा होगा। और एक्सेलरेशन हमारा कितना है, zero, because it is moving with constant velocity. If acceleration is zero तो 100% इन तीनों ब्लॉक्स के ऊपर ही जो नेट फोर्स होगा वो कितना होएगा, जीरो होगा। नेट फोर्स कितना होगा इसके ऊपर, जीरो होगा। तो हमसे यही पूछा है कि इसके ऊपर नेट फोर्स कितना है, नेट बल कितना है, तो नेट बल कितना होगा, जीरो। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा। A machine gun fires bullets of 50 gram at a speed 1000 meter per second. An average force of 200 Newton is exerted on the gun. The maximum number of bullets fired per minute. तो बच्चों <coughs> हमें ये बताना है कि मान लीजिए बुलेट्स जो हैं वो चल रही हैं 50 gram at the speed of 1000 metre per second, ठीक है, और एवरेज फोर्स जो है वो हमारे को दे रखा है 200। तो अगर हम गन के रेस्पेक्ट में बात करें तो एवरेज फोर्स के लिए मैं कह सकता हूं कि m V two minus V one divide by, इसको कह सकते हैं हम टी। सबसे पहले हम बुलेट की बात करते हैं, बुलेट की बात करते हैं तो एक बुलेट के लिए चेंज इन मोमेंटम कितना है, ये एक बुलेट के लिए, एक बुलेट के लिए चेंज इन मोमेंटम कितना है ये। तो शुरुआत में उसकी वेलोसिटी कितनी थी, जीरो, <coughs> और जब वो फायर हुई तो वो 1000 मीटर पर सेकंड से हुई। ये बुलेट के लिए, बुलेट कितना फोर्स लगा रही है गन पे, <coughs> तो बुलेट का कितना मोमेंटम चेंज हुआ, m यानी 50 by thousand into V two that is thousand divide by T. ये एक बुल-, एक, अ, बुलेट के लिए है कि कितना वो फोर्स लगा रही है। और अब कितनी बुलेट्स निकल रही हैं, <coughs> मान लीजिए एन बुलेट्स निकल रही हैं, तो एन बुलेट्स पर सेकंड निकल रही हैं, और वो बुलेट्स उस जो हमारे पास गन है उस पर कितना फोर्स लगा रही है, एक्शन रिएक्शन अगर हम लगाएं तो 200, 200 न्यूटन का फोर्स लगा रही है, ठीक है। तो हमें निकालना है ये एन बाई टी कितना होगा, हमें निकालना है ये एन बाई टी कितना होगा। तो टी हमारे पास कितना हो जाएगा, 50 डिवाइड बाई 200। तो ये हमारे पास बच्चों कितना आ जाएगा, one by bullets, one by bullets, one by four. N by T अगर हमें निकालना है तो टू हंड्रेड बाई फोर आ जाएगा, सॉरी एन बाई टी अगर हमारे को निकालना है तो एन बाई टी हमारे पास कितना आ जाएगा, two hundred by fifty, that is four bullets per second. लेकिन हमें निकालना है बुलेट्स पर मिनट, तो एक सेकंड में कितने मिनट होते हैं, वन बाई सिक्सटी। तो हम ये कह सकते हैं फोर इंटू सिक्सटी। अब ये जो आएगा वो आएगा बुलेट्स पर मिनट, ठीक है ना, ऐसे कह देते हैं। तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, 240। तो 240 बुलेट्स पर मिनट हमारे को कहेंगे कि इसके ऊपर बुलेट्स जो है वो निकल रही है, ठीक है। और उसके कारण जो फोर्स आ रहा है, जैसे बुलेट निकल रही है तो एक्शन रिएक्शन, रिएक्शन जो है वो उस बुलेट पर, गन पर आएगा, 200 न्यूटन का जो औसत बल है वो बंदूक पर लगेगा। तो हमारे पास जो नंबर ऑफ बुलेट आ जाएंगी पर मिनट वो आ जाएंगे 240। आगे चलते हैं। If the thrust force on the rocket having exhaust velocity of gases 300 meter per second is 200 Newton, then the rate of combustion of the fuel is. तो हम जानते हैं बच्चों जो हमारे पास में थ्रस्ट फोर्स होता है वो होता है V dm by dt, where V is the exhaust velocity, dm by dt is the rate of combustion of fuel and thrust force is FTH। तो हमें दिया हुआ है थ्रस्ट फोर्स जो है वो 210 है, V हमारे को 300 दिया हुआ है, dm by dt यानी हमारे को रेट ऑफ कंबशन निकालना है। तो dm by dt बच्चों जो होगा हमारे पास में वो हो जाएगा 210 डिवाइड बाई 300, ये दोनों कैंसिल, ये हो जाएगा 7 बाई 10 यानी 0.7 किलोग्राम पर सेकेंड। तो ये हमारी रेट ऑफ कंबशन हो जाएगी, करेक्ट। चलें आगे। A body is moving along a rough horizontal surface with a velocity 6 meter per second. If the body come to rest after traveling 9 meter, then the coefficient of friction is. एक वस्तु खुरदरी क्षैतिज सतह पर 6 मीटर पर सेकंड के वेग से गतिशील है, 9 मीटर की दूरी तय करके स्थिर अवस्था में आ जाती है, तो घर्षण गुणांक क्या होगा ये हमसे पूछा है। तो हमारे पास मान लीजिए कोई बॉडी है वो 6 मीटर पर सेकंड से मूव कर रही है, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी कितनी है 6, और उसके बाद में हमको कहा है कि वो बाद में फाइनली किस पे आ गई है, रेस्ट पर, और कितना डिस्टेंस उसने ट्रेवल किया है वो भी हमें दे रखा है, इट इज़ 9 मीटर, ठीक है। तो इसके ऊपर जरूर ये क्यों रुक रही है, क्योंकि इसके ऊपर फ्रिक्शन लग रहा होगा, इसके ऊपर क्या लग रहा होगा, फ्रिक्शन लग रहा होगा। तो उस फ्रिक्शन के कारण अगर मैं निकालना चाहूँ कि इसके ऊपर डी एक्सेलरेशन कितना है, तो वो कैसे निकाल सकते हैं कि जो भी इसके ऊपर नेट फोर्स लग रहा है, जो इसको डी एक्सेलरेट कर रहा है, वो किसके बराबर है, फ्रिक्शन फोर्स के। तो ये जो नेट जो हमारे पास में ऑपोजिट डायरेक्शन में फ्रिक्शन, ये जो नेट फोर्स लग रहा है जो इसको डी एक्सेलरेट कर रहा है, that will be m into A, it will be equal to mu m g, ठीक है ना, ये काइनेटिक फ्रिक्शन होगा। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों, म्यू जी, यानी इसके अंदर जो डी एक्सेलरेशन है वो हम रखेंगे म्यू जी, करेक्ट। तो तीसरी समीकरण लगाते हैं बच्चों, v square is equal to U square plus two A S. तो v तो हमारे पास जीरो है, u कितना है हमारे पास में सिक्स मीटर पर सेकेंड, क्योंकि डी एक्सेलरेशन हो रहा है इस वजह से मैं एक नेगेटिव साइन यूज करूंगा, और a की वैल्यू रख दूंगा मैं म्यू जी, और s हमारे पास में है नाइन। तो जब हम यहाँ लेके जाएंगे तो ये आ जाएगा thirty six will be equal to, ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू ये नाइन मीटर है, ये हो जाएगा ट्वेंटी इंटू नाइन और यहाँ पर आ जाएगा म्यू। तो यहाँ पर हम देखें इसको तो mu will be equal to thirty six by one eighty, ठीक है। तो इसको हम देखते हैं कितना आता है, थ्री बाय फाइव यानी वन बाई फाइव, यानी ये आ गया पॉइंट टू। तो इसका कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बच्चों कितना होगा, पॉइंट टू, ठीक है। First option will be the correct answer. Next question देखते हैं। A shell is fired vertically upward with a velocity v1 from the deck of a ship traveling with a speed v2. A person on the shore observes the motion of the shell as parabola. The horizontal range is given by. एक गोली को वेग v1 से एक जहाज से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर चलाया जाता है, तो जहाज v2 चाल से गतिमान है। एक व्यक्ति किनारे पर खड़ा है, उससे गोली का पथ परवलयाकार प्रेक्षित करता है। तो क्षैतिज परास हमसे पूछिए कितनी होगी। तो बच्चों ये हमारे पास एक शिप है, ये मान लीजिए इस डायरेक्शन के अंदर मूवमेंट कर रहा है, जैसे कि हमें दिया हुआ है v2। इससे एक बुलेट चलाई जाती है, जैसे मान लो ऊपर की डायरेक्शन में हमने <coughs> बुलेट चलाई v1 speed से, तो जो आदमी यहाँ पर ग्राउंड पर खड़ा हुआ है उसको इसका जो पाथ है वो कैसा दिखाई दे रहा है, प्रोजेक्टाइल यानी पैराबोलिक पाथ दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि जब इसको हम मूव करेंगे, इसको हमने जो इसको ये जो शेल है हमारे पास में, इसको जो फायर किया है वो वर्टिकल डायरेक्शन में किया है, पर इस शेल के पास में एक हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी भी है क्योंकि ये शिप मूव कर रहा है, तो इसका जो पाथ है वो ऐसे ऑब्जर्व होगा, यानी एक पैराबोलिक पाथ ऑब्जर्व होगा, और इसकी हमें रेंज बतानी है। तो बच्चों हमें मालूम है रेंज का एक और फॉर्मूला हम अच्छे तरीके से जानते हैं, two u x u y by g, where u x and u y are the horizontal and vertical initial velocities respectively. तो r will be equal to two u x, ये है we to और यू वाई कितना है we one, तो ये two v one v two by g, ये हमारे पास इसकी <clears throat> रेंज आ जाएगी, ठीक है, करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं।
Next question is question number 56. A projectile is projected at an angle theta from the ground. What is the ratio of potential energy kinetic energy at the topmost point of the projectile motion? Take potential energy at ground is zero. तो उच्चतम बिंदु पर स्थितिज और गतिज ऊर्जा का हमें क्या निकालना है, अनुपात निकालना है। तो मान लीजिए हमने यहाँ से एक प्रोजेक्टाइल को इस तरीके से प्रोजेक्ट किया, ठीक है, एट एंगल सपोज थीटा। हम जानते हैं एट द मैक्सिमम हाइट इसके पास जो वेलोसिटी होती है वो केवल हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में होती है, वर्टिकल वेलोसिटी इसकी हो जाती है जीरो, ठीक है। तो ग्राउंड के ऊपर यहाँ पर हमें पोटेंशियल एनर्जी जीरो माननी है, तो जब हम ऊपर जाएंगे तो इसके पास कितनी पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगी, एम जी एच। मान लो इस जो भी हमारा जो प्रक्षेप दिया गया उसका मास कितना है, द्रव्यमान कितना है, एम। तो अगर मैं पोटेंशियल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी का रेशो निकालना चाहता हूँ तो एक हो जाएगा एम जी एच और ये हो जाएगा एक बटा दो एम, और टॉप मोस्ट पॉइंट पर निकालना चाहते हैं तो यहाँ स्पीड है इसकी u cos theta, m v square यानी you cos theta का स्क्वायर। अब एम जी एच हो जाएगा u square sine square theta divide by two g, ये टू पर आ जाएगा तो ये ऐसे बन जाएगा, और नीचे हमारे पास आ जाएगा m u square cos square theta. तो बच्चों इस टू जी से ये टू जी कैंसिल, इस एम से ये एम कैंसिल, you square से u square cancel, sine square theta by cos square theta will give us tan square theta. तो ये हमारे पास इनका अनुपात आ जाएगा टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है। चलें आगे। A projectile is thrown with a velo initial velocity of uh, v vector is equal to ai cap plus bj cap. If the range of the projectile is double of the maximum height reached, then हमसे पूछा है इनमें से कौन सा उत्तर सही होगा, और हमें दिया हुआ है कि प्रक्षेप की जो परास है वो अधिकतम ऊंचाई यानी h की दुगनी है। हमने आपको एक फॉर्मूला बताया था आर टेन थीटा बराबर फोर एच। तो हमारा जैसे कि आरंभिक वेग दे रखा है ये कुछ इस तरीके से प्रोजेक्टाइल को हमने क्या किया है, प्रोजेक्ट किया है। तो आरंभिक वेग अगर ये यानी ये वाला जो एंगल, ये वाला जो हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है वो है ए और ये वाली इनिशियल वेलोसिटी है बी। तो हमारे पास में ये जो प्रोजेक्टाइल के लिए एंगल ऑफ प्रोजेक्शन है वो कितना आ जाएगा, तो टेन थीटा की वैल्यू अगर बच्चों मैं निकालूंगा तो परपेंडिकुलर बाय बेस यानी u y by u x यानी बी बाई ए आ जाएगी, ठीक है ना, परपेंडिकुलर बाय बेस या u y by u x b by a. तो इसके अंदर इसकी वैल्यू अगर मैं रखूं, आर की वैल्यू तो रखता हूं मैं टू एच और टेन थीटा की वैल्यू क्या रखूंगा बी बाई ए, ये कितना आ जाएगा फोर एच के बराबर, ये दोनों कैंसिल, तो ये टू आ जाएगा टू ए के बराबर, तो बी बराबर टू ए यानी थर्ड ऑप्शन हमारा करेक्ट सोल्यूशन हो जाएगा, ठीक है।
आइए बच्चों देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 58। 58 नंबर क्या देखा, the equation of projectile is y is equal to root three x minus g x square by two the horizontal ranges. तो हमें एक प्रक्षेप्य की समीकरण दे रखी है और हमें बताना है कि क्षैतिज परास क्या होगी। देखिए हम जानते हैं बच्चों कि जब हम किसी प्रोजेक्टाइल को शूट करते हैं तो जब ये हॉरिजॉन्टली मैक्सिमम डिस्टेंस पर पहुंचता है तो यहाँ पर y की वैल्यू क्या हो जाती है, जीरो। ये y की वैल्यू यानी y डायरेक्शन के अंदर जो डिस्प्लेसमेंट है वो कितना हो जाता है, जीरो। तो हम वो पॉइंट निकालते हैं जहां पर y जीरो आ रहा है, क्योंकि उस पॉइंट पर जो x की वैल्यू होगी बच्चों इस, इस इक्वेशन के अंदर वो मुझे रेंज के बारे में इंफॉर्मेशन देगी। तो अगर मैं यहाँ पर जीरो रख दूं तो मुझे मिलेगा root three x minus g x square by two, और जब मैं जीरो रखूंगा तो ये x मेरा क्या बन जाएगा बच्चों, रेंज। तो रूट थ्री एक्स बराबर g x square by two, ये दोनों कैंसिल, x हमारे पास में आ जाएगा two root three by g मतलब टेन, तो दो इंटू एक पॉइंट सात बटे दस, तो ये आ जाएगा हमारे पास पॉइंट थ्री फोर मीटर। तो ये हमारा आंसर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आसान है, आगे चलते हैं। Two particles separated at a horizontal distance x as shown in the figure, they projected at the same line as shown in the figure with different initial speeds. The time after which the horizontal distance between them becomes zero. तो जैसे कि मैं दिया गया दो कण चित्रानुसार x क्षैतिज दूरी पर है को समान रेखा पे से चित्रानुसार पृथक पृथक आरंभिक वेगों से प्रक्षेपित किया जाता है, वह समय जिसके पश्चात उन दोनों के मध्य की क्षैतिज दूरी क्या हो जाएगी, शून्य। क्षैतिज दूरी शून्य का मतलब है कि इस प्रोजेक्टाइल को हमने ऐसे मूव करवाया, इसको इस तरीके से मूव करवाया, इसको इस तरीके से बना सकते हैं हम। ये हमारे पास है टोटल x, ठीक है, इसको हमने ऐसे मूव करवाया 30 डिग्री पर और इसको हमने ऐसे मूव करवाया 60 डिग्री पर, ठीक है, ये u से और ये u by root three से। तो मान लीजिए जब ये इस तरीके से मूव कर रहा था, ये इस तरीके से मूव कर रहा था, तो ये वो पॉइंट है जिसके ऊपर इन दोनों के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है वो हो जाएगी जीरो। तो मान लो जब हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जीरो हो जाएगी तो ये वाला जो प्रोजेक्टाइल है ये मान लो चल चुका है एक्स वन और ये कितना चल चुका है एक्स टू, ये एक्स वन चल चुका है और ये एक्स टू चल चुका है। तो ये एक्स वन चलेगा, ये एक्स टू चलेगा, तो इस पॉइंट पर जब ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रहे होंगे तो इन दोनों के बीच की हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस जो है वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो एक्स वन ये कितना होगा, हम जानते हैं इस डायरेक्शन के अंदर, इस डायरेक्शन के अंदर हमारे पास में आ, हम ये कह सकते हैं कि कोई भी एक्सेलरेशन नहीं होता, तो सिंपल हम distance is equal to velocity into time कर सकते हैं। तो इस डायरेक्शन के अंदर वेलोसिटी कितनी होगी, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट यानी u by root three into cos thirty, और कितने टाइम में, मान लो टी टाइम में ये यहाँ से यहाँ पहुँच गया और इतने ही टाइम में ये यहाँ से यहाँ पहुँच गया। तो एक्स टू क्या लिख सकते हैं हम, एक्स टू लिख सकते हैं हम, ये एंगल हमारे को दिया हुआ है सिक्सटी, तो u cos sixty into T. अब हम जानते हैं कि ये जो x है वो x one plus x two के बराबर है, तो इन दोनों को जोड़ दो, तो इधर आ जाएगा x one plus x two और इधर कितना आ जाएगा u by root three cos thirty plus u cos sixty into T. X one plus x two कितना है x, ये कितना हो जाएगा root three by two plus u by two into T. तो ये दोनों कैंसिल, ये भी you by two, ये by u two, u, u by two हो जाएगा, तो टोटल हो जाएगा u। तो x हमारे पास हो जाएगा ये, और यहाँ पर t कितना हो जाएगा x by you, ठीक है, x by you. <coughs> तो हमारे पास में ये जो फर्स्ट ऑप्शन है ये इसका करेक्ट सॉल्यूशन बन जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं बच्चों last question. The number of bullets are fired in all possible directions with the same initial velocity u from a fixed point. ठीक है, आ, हमें बताना है the maximum area of the ground covered by the bullet. तो मान लीजिए हमारे पास एक गन है, उससे हम हर पॉसिबल डायरेक्शन के अंदर क्या कर रहे हैं, फायरिंग कर रहे हैं, हर पॉसिबल डायरेक्शन में फायरिंग कर रहे हैं, और हमें मैक्सिमम एरिया बताना है, यानी जो हमारी ये जो शूटिंग होनी चाहिए ये हर पॉसिबल डायरेक्शन के अंदर फायरिंग कर रही है, हर पॉसिबल डायरेक्शन में फायरिंग कर रही है बच्चों। तो इसका मतलब है अगर हम ध्यान से देखें तो हमें क्या मिलेगा, एक सर्कल मिलेगा। हमें क्या मिलेगा, एक सर्कल मिलेगा, और इसकी रेडियस क्या होगी, इसकी रेडियस होगी इसकी हॉरिजॉन्टल रेंज के बराबर। और हमें कहा है कि मैक्सिमम एरिया कवर होना चाहिए, यानी this range should be maximum. हमें कहा है कि ये मैक्सिमम एरिया होना चाहिए, यानी इसकी रेंज भी क्या होनी चाहिए, मैक्सिमम। और हम जानते हैं कि जो रेंज होती है वो होती है u square sine two theta by g. तो at theta is equal to forty five degree, जब मैं इसको 45 रखूँगा तो ये 90 बन जाएगा, तो आर जो होगा वो मैक्सिमम होगा, यानी theta is equal to 45 पर आर मैक्सिमम होगा। और आर मैक्सिमम बच्चों होता कितना है, आर मैक्सिमम हमारे पास में आ जाएगा you square by जी। जैसे ही मैं इसको 45 रखूँगा ये आ जाएगा you square by जी। तो एरिया कितना होगा, ये एक सर्कल बना रहा है, तो एरिया will be पाई और ये आर मैक्स स्क्वायर, तो पाई आर मैक्स हमारे पास कितना है, you square by ji.
square. तो हमारे पास में pi U square by G square, ये इसका मैक्सिमम एरिया आ जाएगा जो फोर्थ ऑप्शन में हमारे को दे रखा है, करेक्ट। तो बच्चों ये थे हमारे DCM पेपर 4 के फिजिक्स वाले पार्ट के सॉल्यूशन। I hope कि आपका पेपर अच्छा गया होगा और आपको ये सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर के लिए, नेक्स्ट DCM के पेपर के लिए wish you very all the best. तो हम बस यहीं आपसे इजाज़त लेते हैं। Thank you very much. जय CLC.